नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका study for civil services में। uppsc का अपर निजी सचिव यानी कि एडिशनल प्राइवेट सेक्रेटरी यानी कि APS की जो वैकेंसी आई है उसका नया सिलेबस आ चुका है। नए सिलेबस में हिंदी के 7 पॉइंट हैं, ठीक है। सातवां पॉइंट कौन सा है? शब्दों के अर्थ हिंदी से अंग्रेजी और एवं अंग्रेजी से हिंदी, कक्षा 10 स्तरीय। तो इस पूरे पॉइंट को बिल्कुल बेसिक से लेकर detailed explanation करते हुए, बिल्कुल बेसिक theory बताते हुए, एग्जाम्पल समझाते हुए, एक एक चीज बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर तरीके से एक्सप्लेन करते हुए complete comprehensive पूरी तैयारी के लिए पापा वीडियो बनाया गया। एक ही वीडियो काफी है ये। तो भैया uppsc का अपर निजी सचिव के हिंदी की तैयारी कर रहे हैं, नए सिलेबस के हिसाब से 7वां नंबर का पॉइंट, शब्दों के अर्थ हिंदी से अंग्रेजी एवं अंग्रेजी से हिंदी, कक्षा 10 स्तरीय का कंप्लीट तैयारी का complete comprehensive पापा वीडियो है ये। पूरा वीडियो जरूर देखें, 2-3 बार देखें। कोई फीडबैक कमेंट सजेशन हो तुरंत वीडियो में कमेंट करके बताइए। देखिए APS की कंप्लीट तैयारी के लिए gk plus Hindi plus computer जितना ऑफिशियल सिलेबस में लिखा हुआ है उसको फॉलो करते हुए, latest ट्रेंड और पैटर्न को फॉलो करते हुए, कंप्लीटली रिवाइज्ड और अपडेटेड सिर्फ सिलेक्शन मटेरियल अगर आपको चाहिए तो सिर्फ study for civil services group join कर लीजिए। पूरा ऑफिशियल सिलेबस को निचोड़ के जो उसके मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं, जिससे सबसे ज्यादा अति संभावित सवाल जो बनाए जा सकते हैं, उसको हम test series में जो है क्वेश्चंस के माध्यम से करा रहे हैं। तो test series आप हमारी जरूर लगाइएगा। पेड क्विज में डेली जो है प्रैक्टिस चल रही है मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की, gk, हिंदी और कंप्यूटर के, तो उसको भी जरूर ज्वाइन करके प्रैक्टिस जरूर एक बार करके जाइएगा। APS के एग्जाम में जाने से पहले study for civil services की paid quiz, study for civil services की test series, और जो हम ये हिंदी का पापा वीडियो दे रहे हैं जैसे ये वाला, इससे पहले कंप्यूटर का भी हिंदी और इंग्लिश मीडियम में अलग अलग हमने पापा वीडियो दिया है, उनको भी देख के आप पूरी तैयारी कर सकते हैं। वीडियो फ्री थे, फ्री है, फ्री रहेंगे। लेकिन अगर आप पेड कोर्सेज में आते हैं पूरा सिलेक्शन मटेरियल मिलेगा, डेली पेड क्विज मिलेगी, test series मिलेगी, पूरी तैयारी एक ही जगह हो जाएगी, फिर अलग से कुछ नहीं लेना पड़ेगा, ठीक है।
यहाँ पर हम शब्दों के अर्थ देखेंगे और अंग्रेजी और हिंदी में रूपांतरण शब्दों का आप देख रहे हैं। अंग्रेजी के शब्द हैं, उनका हिंदी अर्थ दिया है। एक सही मीनिंग आपको पता होनी चाहिए प्रशासनिक शब्दों के सही अर्थ। एक शब्द के बहुत तरह के अर्थ लिखे जा सकते हैं, लेकिन उसमें से जो प्रशासनिक शब्दावली में सटीक बैठे वो आपको मालूम होना चाहिए। तो यहाँ शुरू होता है एब्सेंटीज्म जो है ये पहला शब्द है और इसका मतलब होता है अनुपस्थिति की प्रवृत्ति या अन्यत्र वासिता, कहीं और आप निवास कर रहे हैं, अपने काम से गैर हाजिर। एक्सेप्टेंस ऑफ ऑफिस यानी पद स्वीकृति, एक्सीडेंट फ्रीक्वेंसी यानी दुर्घटना की बारंबारता या दुर्घटना की आवृत्ति, अकम्पनिंग लेटर यानी सहपत्र, साथ दिया जाने वाला पत्र। अकाउंट सर्किल का मतलब होता है लेखा मंडल। अकाउंट हेड का मतलब तो आप जानते ही हैं, लेखा शीर्ष, लेखा प्रमुख। और एक्विटेंस रोल का मतलब है भुगतान पंजी से, ठीक, भुगतान पंजी। पंजी का वैसे शाब्दिक अर्थ अगर आप देखें तो रजिस्टर से तात्पर्य होता है, जहां कोई चीज़ मतलब किसी तरह के आंकड़े को हम दर्ज करते हैं। इसके बाद एक्टिंग, अब यहाँ ब्रैकेट में आप देखिए एज इन एक्टिंग डायरेक्टर, मतलब कार्यकारी से कुल मिलाकर तात्पर्य है। एक्शन प्लान यानी कार्य योजना। एक्ट ऑफ गॉड यानी दैवीय घटना, भगवान का काम जिसमें कि किसी का हस्तक्षेप नहीं चलता। Act of omission and commission, यहाँ आप देख रहे हैं ये वाला, यानी भूल चूक। और एडिशन एंड अल्टरेशन का मतलब है परिवर्तन और परिवर्धन, परिवर्तन और परिवर्धन। एडहॉक क्लेम यानी तदर्थ दावा। और एडजर्नमेंट मोशन का मतलब होता है स्थगन प्रस्ताव, या उसी को कहा जाता है, मतलब किसी चीज़ को स्थगित कर दिया यानी काम को रोक दिया तो काम रोको प्रस्ताव। इसके बाद एडजुडिकेट, ये आप देख रहे हैं न्याय निर्णय करना, मतलब फैसला करना, न्याय देना, उससे तात्पर्य है। एडजस्टमेंट ऑफ ओवर पेमेंट यानी अधिक भुगतान का समायोजन। एडजस्टमेंट का मतलब होता है समायोजन, बाकी जो शब्द हैं उनके मतलब आप जानते हैं। इसके बाद एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ फंड्स, बहुत ही साधारण शब्द है लेकिन असल में इनकी जो प्रशासनिक मीनिंग है या प्रशासनिक इनके लिए जो अर्थ निर्धारित किए गए हैं वो आपको पता होने चाहिए। एक सामान्य अर्थ नहीं, डिक्शनरी वाला अर्थ नहीं, यहाँ जो प्रशासनिक शब्दकोश होता है वो भिन्न होता है। अब देखें आगे, तो हमने यहाँ तक देखा था एडमिनिस्ट्रेटिव फंक्शन का मतलब होता है प्रशासनिक कार्य या प्रशासकीय कार्य, बात वही है, दोनों तरीके से आप लिख सकते हैं। एडमिनिस्ट्रेटिव मेजर्स, अब इसका मतलब क्या है, प्रशासनिक उपाय। एडल्ट फ्रेंचाइजी यानी वयस्क मताधिकार। और एड वैलोरम का मतलब क्या होता है, यथा मूल्य। और यथा मूल्य को ही थोड़ा और सरल शब्द में लिखा जाए तो मूल्य के हिसाब से, जैसा मूल्य हो वैसा, यथा का मतलब होता है जैसा। इसके बाद एंटिसिपेटरी का मतलब होता है पूर्व अनुमानित, जिसका कि पहले से अनुमान लगाया गया है, या अग्रिम भी कहा जाता है, कहीं कहीं इसका अग्रिम के तौर पे भी इस्तेमाल होता है। हालांकि अग्रिम और पूर्व अनुमानित दोनों में अंतर है, मतलब शाब्दिक तौर पे देखा जाए तो अंतर है, लेकिन ये शब्द दोनों के लिए काम आता है। पूर्वापेक्षित यानी पूर्व में जिसकी अपेक्षा की गई हो। प्रत्याशित, अप्रत्याशित नहीं, प्रत्याशित, जिसकी आशा की गई है वही तो प्रत्याशित है, जिसकी आशा नहीं की गई है वो अप्रत्याशित है। इसके बाद अपीलेट पावर्स का मतलब होता है अपीली शक्तियां। और appointments committee of the cabinet, जिसे कि ACC कहा जाता है, ये सीमेंट का बोरा नहीं है, ये कमेटी का नाम है, तो मंत्रिमंडलीय नियुक्ति समिति इसका पूरा हिंदी नाम होता है, इसे आप समझें। अच्छा, कुछ और भी हैं जैसे कि एग्रीमेंट ऑफ फाइल्स, मिसिल विन्यास इसको कहा जाता है। फाइलों को शुद्ध जो रूपांतरण इसका हिंदी नहीं बल्कि अरबी फारसी वाले टोन में करते हैं तो मिसिल कहा जाता है।
फाइल भी लिख देते हैं तो फाइल विन्यास देखने में अच्छा नहीं लगेगा ना, तो इसलिए एक रूप में ढाल दिया गया है मिसिल विन्यास। इसके बाद एज it, यहाँ देख रहे हैं आप, एज is where is, यानी जैसा जहाँ है, जैसा है जहाँ है, ठीक है, जैसा है जहाँ है। इसके बाद एस्पर्जन का देख रहे हैं आप, लांछन होता है, मतलब किसी पर कलंक लगाया, लांछन मतलब आरोप, और आरोप भी कैसा, एकदम छिछले क्वालिटी का। एट प्रीमियम का मतलब बढ़े मूल्य पर या अधि मूल्य उसको कहा जा सकता है। प्रीमियम पर सीधे सीधे लिख सकते हैं, लेकिन ये वाला एकदम काम चलाऊ हो जाएगा, आप सीधा सीधा यहाँ लिखिए बढ़े मूल्य पर। अटैचमेंट ऑफ अर्निंग्स यानी कमाई की कुर्की कहा जाता है इसको, जरा बड़ा कर लीजिए। अच्छा, ये आप देख रहे थे, अटैचमेंट ऑफ अर्निंग्स का मतलब होता है कमाई की कुर्की, कुर्की मतलब समझते हैं ना। अच्छा, यहाँ देखें, ऑस्टेरिटी का मतलब होता है मितोपभोग, यानी कम खर्च। जो उपभोग आप कर रहे हैं वो सोच समझ कर कर रहे हैं, जिसको कि सादगी भी कहा जाता है। सादगी के लिए भी ये शब्द इस्तेमाल होता है। दोनों शब्दों के अर्थ में भिन्नता है जो यहाँ हिंदी के शब्द दिए हैं, लेकिन उनके लिए एक अंग्रेजी का यहाँ अनुवाद आपको मिलेगा। या ये कहना सही रहेगा कि एक अंग्रेजी अनुवाद के लिए हिंदी के बहुत सारे शब्द हाजिर हो जाएंगे। कारण ये है ना कि हिंदी की तुलना में, माफ़ कीजिएगा, अंग्रेजी की तुलना में हिंदी का शब्दकोश ज़्यादा सक्षम है, इसके पास शब्दों का भंडार है। अब इसके बाद एवरेज इमॉलमेंट्स का यहाँ देख लीजिए, औसत परिलब्धियाँ, ठीक है, इसका तात्पर्य होता है औसत परिलब्धियाँ। और एवाउज्ड एज का मतलब होता है घोषित आयु, ठीक है, घोषित आयु। एक्सियम का मतलब क्या होता है? स्वयं सिद्धि, सिद्धि नहीं स्वयं सिद्ध, जो खुद को साबित कर सके। बैक आउट यानी मुकर जाना, और बैकअप का मतलब तो आप जानते ही हैं, मतलब कुछ अपना एक ऐसा सामान तैयार करके रखना जो कि आपातकाल में काम आए। कहते हैं बैकअप प्लान बना के रखना चाहिए, तो वही चीज़ है, बैटरी बैकअप या डाटा का आप बैकअप लेते हैं, तो ये आपातोपयोगी होता है, यानी आपातकाल जो होता है उस समय काम आता है। बैड बार्गेन यानी घाटे का सौदा। बैड डेप्ट का मतलब होता है डूबी हुई रकम, बैड जिसके साथ लग गया वो समझ लीजिए डूब गया यानी खराब हो गया। अच्छा, बैलिस्टिक एक्सपर्ट, ये तो बताने की आवश्यकता ही नहीं है। बैलिस्टिक का मतलब क्या होता है? प्रक्षेपण, तो प्रक्षेपण में विशेषज्ञ जो है। इसके बाद बैनिशमेंट है यानी देश निकाला, और यहाँ आप देख रहे हैं कि बैंड रिकॉन्सिलेशन का मतलब होता है बैंक समाधान, ठीक। और बैंकरप्ट का मतलब क्या है? तो दिवालिया। यहाँ पे बैंक होना चाहिए जो कि बैंड दिया हुआ है। और बैंक स्क्रॉल का मतलब यहाँ पे, ठीक है, बैंक स्क्रॉल का मतलब होता है बैंक पत्रक या बैंक स्क्रॉल, सीधा सीधा भी कह सकते हैं, लेकिन ये काम का नहीं है, जब आप अनुवाद ही देख रहे हैं तो एकदम शुद्ध हिंदी में देखिए। बेयर डैनियल का मतलब होता है कोरा प्रत्याख्यान, या उसी को साफ सुथरा भी कहा जाता है। अब ये जैसा इस्तेमाल हो, इधर साइड में भी दिया है, इधर आइए देख लेते हैं। तो यहाँ पे दिया हुआ है एड वॉल्यूम ड्यूटी यानी यथामूल्य या शुल्क उसको कहा जा सकता है। एडवर्स एंट्री का मतलब होता है प्रतिकूल प्रविष्टि, कुछ तो कॉमन है आप जानते ही हैं। एडवाइज नोट का मतलब क्या है? एडवाइजरी नोट जो सूचना पत्र होता है, सलाहकारी पत्र होता है, सूचना में सलाह छिपी होती है, इसीलिए यहाँ एडवाइज वर्ड का यूज़ किया गया। एडवाइजरी आर्बिट्रेशन का मतलब क्या है? सलाहकारी विवाचन।
या व्याख्यान भी कहा जा सकता है, या इसी को कहा जाता है सलाहकारी मध्यस्थ निर्णय, यानी आपसी बातचीत के बाद जो फैसला होता है उससे संबंधित। एज ऑफ सुपरएनुएशन, इसका मतलब है अधिवर्षिता आयु। ये देखिए, स्पेलिंग पर ध्यान दीजिएगा। यहाँ तो चार विकल्प हैं आपके सामने, मतलब ऐसा नहीं है कि आपको खुद से लिखना होगा, लेकिन उसमें भी हो सकता है कि स्पेलिंग के आधार पर आपसे विभेद करने के लिए कहे। हालांकि ये ज़्यादा संभावना नहीं दिख रही है क्योंकि पूछने के लिए बहुत सारे प्रश्न हैं और अगर इसी में ज़्यादा डिटेल दे देंगे तो फिर पूरा एक पेपर इसी से तैयार हो जाएगा। तो बाकी सेक्शन के साथ ही ये आएगा, तो इसमें हिंदी से अंग्रेजी और अंग्रेजी से हिंदी वाला ही सिस्टम चलेगा। तो कम से कम आपको पता होना चाहिए कि इसका हिंदी अर्थ क्या होता है या इसका अंग्रेजी क्या होता है। अच्छा, इसके बाद यहाँ देख रहे हैं आप एग्रेंडिजमेंट, ये जो है ये विवर्धन को कहा जाता है या उसी को कहते हैं अतिकथन, यानी कथन से बढ़कर कहा गया कथन जो कि विश्वास के लायक नहीं। इसके बाद एग्रीकल्चरल इनपुट्स का तो मतलब आप जानते ही हैं, कृषि निविष्टियाँ इसको कहा जाता है। एयर कंडीशन स्लीपर क्लास यानी वातानुकूलित शायिका श्रेणी या शयन श्रेणी, ये देखें। अलार्म का मतलब आपातकालीन खतरे का संकेत, अब वो सुबह वाला अलार्म नहीं है कि आपातकालीन बजने लगा। इसके बाद एमोर्टाइजेशन ऑफ डेबिट, इसका मतलब है ऋण मुक्ति से तात्पर्य, ठीक। और एनहिलेशन का मतलब होता है सर्वनाश। एक हॉलीवुड मूवी थी एनहिलेशन, काफ़ी विचित्र फिल्म थी, तो सर्वनाश पे ही आधारित थी। एलियन अटैक होता है और एक शिमर बनता है, ऑरा बनता है और वहाँ पर एलियन सर्वनाश करते हैं। तो ये एनहिलेशन वर्ड उस समय काफ़ी ज़्यादा प्रचलित हो गया था, ये फिल्म की चर्चा यहाँ इसलिए हो रही है। तो ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी में उसे काफ़ी तवज्जो दी गई थी, काफ़ी समय तक वो लाइट में रहा। फिलहाल ये पहले से ही चला आ रहा है, कोई नया शब्द तो है नहीं। एनोटेशन का मतलब होता है टिप्पण लेखन, टीका व्याख्या, इसमें से कुछ भी जो वहाँ पे विकल्प मिले। अब ऐसा नहीं है कि एनोटेशन देकर यहाँ जो तीनों है वो दे देगा, और अगर तीनों ऑप्शन दिया रहेगा, मतलब तीनों यहाँ पे जो शब्द हैं, टिप्पण लेखन आपका, टीका व्याख्या, टिप्पण लेखन आप पत्राचार में करते हैं, जब लेटर राइटिंग वाला लिखित परीक्षा आप देते हैं ना, जैसे रो aro इत्यादि में है, तो उसमें टिप्पण लेखन की नौबत आती है। तो फिलहाल अगर ये तीनों दिया रहेगा तो फिर चौथे ऑप्शन में कहा रहेगा कि उपर्युक्त जो तीनों दिए हुए हैं सही है, ऐसी सुविधा होगी, अदरवाइज एक ही इसमें से सही होगा। इसके बाद यहाँ देखें तो एनामलस पोजीशन का मतलब होता है असंगत स्थिति, और परमिट का मतलब तो आप जानते ही हैं, आज्ञा प्रदान करना। अनुज्ञा मतलब वही आज्ञा, अनुमति। सेल का मतलब प्रकोष्ठ से तात्पर्य है यहाँ पर, और रैंक का मतलब है श्रेणी से। रैंक का वही अर्थ है जो कॉमन हम लोग लेते हैं, उसमें कुछ नया नहीं है। ड्यू डेट यानी नियत तिथि, और सरप्लस का मतलब अधिशेष होता ही है। कुछ शब्दों के अर्थ वही हैं जो कि हम दैनिक जीवन में इस्तेमाल करते हैं, उसमें कोई परिवर्तन नहीं है, वो दोयम दर्जे के शब्द नहीं। प्रोजेक्ट का मतलब परियोजना, प्रोसेस का मतलब प्रक्रिया, डिस्काउंट का मतलब छूट देना, रिक्रूट का मतलब भर्ती करना। ये बच्चों वाली स्पेलिंग आपको, क्वालिटी मतलब गुणवत्ता। चलिए अब आगे चलते हैं अगले पेज पे, इसे ज़रा छोटा कर लिया जाए। हाँ देखिए यहाँ पे ये इनकार कहाँ से आ गया? अच्छा, ये ऊपर से दिया हुआ है, साफ इनकार। बेयर डैनियल का जो यहाँ पे <laughs> ट्रांसलेशन किया हुआ था ना, कोरा प्रत्याख्यान मतलब जिसका कि कोई आधार ना हो और उसी को साफ इनकार भी कहा जाता है, तो ये आप देख रहे हैं। अच्छा, बेस कॉइन का मतलब होता है खोटा सिक्का जो कि बाजार में नहीं चलता है। बेसिक इंटेलिजेंस का मतलब है आधारित आसूचना या सूचना भी कहा जा सकता है। इसके बाद बीट गार्ड का मतलब होता है गश्ती गारद। गारद, गारद समझ रहे हैं क्या है? गार्ड। ये गार्ड जो है इसका हिंदी ट्रांसलेशन करके गारद साहब बना दिया गया। गार्ड साहब को गारद साहब, ये अंग्रेज़ों के समय में बोला जाता था, वही शब्द ये प्रशासनिक शब्दावली, चूँकि प्रशासन का ढांचा जो हमारा है वो अंग्रेज़ों का ही बनाया हुआ है, लोग स्वीकार नहीं करना चाहते हैं लेकिन असलियत यही है। अंग्रेज़ों ने जो एडमिनिस्ट्रेटिव स्ट्रक्चर बना के दिया है, चाहे वो जिसकी नकल करके दिया हो, पीछे से चाहे जिसको कॉपी उन्होंने किया हो, लेकिन वही बनाया हुआ ढांचा अभी तक चल रहा है, ब्यूरोक्रेसी में वही है, तो शब्द भी वही है, घिसे पिटे अभी तक नहीं गए। बेल हॉप का मतलब होता है सूचक और बिलो पर का मतलब होता है अवमूल्यन पर। इसके बाद बिक्वेत का मतलब होता है वसीयत करना या वसीयत द्वारा देना, वसीयत द्वारा किसी को कुछ देना, तो उसके लिए ये वर्ड यूज़ किया जाता है। और इसके बाद बेक्वेस्ट का मतलब क्या होता है, तो वसीयत। दोनों एक दूसरे से जुड़े हुए शब्द हैं, एक पता रहेगा तो दूसरा आराम से हो जाएगा। इसके बाद बेवरेज का मतलब होता है पेय और ब्लैक इकोनॉमी का मतलब काली अर्थव्यवस्था, जहाँ पर कुछ भी साफ सुथरा ना हो। आमतौर पे जो काला धन होता है ना, उसी से काली अर्थव्यवस्था को जोड़ा जाता है, जहाँ कर चोरी होती है। और भी कई सारे इसके मीनिंग होते हैं, यहाँ हम इकोनॉमी नहीं पढ़ रहे हैं। इसके बाद ब्लैंकेट डील का मतलब होता है व्यापक सौदा। और इसके बाद यहाँ देखें बुक कीपर का मतलब मुनीम से तात्पर्य होता है। बुक कीपर का मतलब वो पुस्तकालय का जो मास्टर होता है उससे तात्पर्य नहीं है, यहाँ पर मुनीम से तात्पर्य है जो कि बही खाता लिखने का काम करता है। जैसे कि बुक कीपर यमराज के लिए कौन है? चित्रगुप्त है, है ना। बॉटम लाइन को देखिए, निष्कर्ष पंक्ति इसको कहा जाता है, नीचे की पंक्ति भी कह सकते हैं। ब्रेच ऑफ प्रिविलेज का मतलब होता है विशेषाधिकार भंग या विशेषाधिकार का अंत, ये भी कहा जा सकता है। ब्रेकअप का मतलब ब्यौरे से तात्पर्य है और ब्रॉड फॉरवर्ड का मतलब है अग्रानीत, जो आगे बढ़ाया गया हो। बफर शब्द जो है ये इसका तात्पर्य होता है मिले जुले स्वरूप से। अब बफर के कई सारे अर्थ हो सकते हैं, जैसे कि केमिस्ट्री में इसको अलग अर्थ में लेते हैं। अगर बायोस्फीयर रिजर्व आप पढ़ रहे हैं तो वहाँ बफर जोन का अलग मीनिंग होता है, मतलब मिलते जुलते होते हैं लेकिन अंतर होता है, तो यहाँ पर ये एडमिनिस्ट्रेटिव बफर है। इसके बाद बाई बैक का मतलब है प्रतिक्रय और कालिंग का मतलब होता है व्यवसाय या आजीविका से। कैपिटेशन फी का मतलब होता है प्रति व्यक्ति शुल्क और यहाँ आप देख रहे हैं कैपिटुलेशन का मतलब होता है आत्मसमर्पण पत्र से। ठीक है, स्पेलिंग ध्यान दीजिएगा, CAPITULATION। जो कठिन लग रहे हैं ना शब्द आपको, मतलब हो सकता है कि कुछ शब्दों को आप ना जानते हो, मैक्सिमम को इसमें से जानते होंगे ये मुझे पता है, इतना आप सक्षम हैं क्योंकि साधारण शब्द है, बहुत ज़्यादा कठिन नहीं है। लेकिन कुछ ऐसे अवश्य होंगे जिनसे कि आप अपरिचित होंगे, तो उन शब्दों को आप चाहें तो नोट कर सकते हैं, अदरवाइज़ अगर ये ऐप में स्क्रीनशॉट लेने की सुविधा है तो आप ये भी काम कर सकते हैं, नई सुविधा है तो फिर नोट कर सकते हैं, ये एक तरीका है।
तो ये आत्मसमर्पण पत्र, और हाँ स्पेलिंग पे ध्यान दीजिएगा, जरा सी स्पेलिंग इधर उधर हुई शब्द बदल जाएगा, शब्द का अर्थ बदल जाएगा। अच्छा, कैरी डाउन का मतलब होता है आधोनीत नहीं, अधोनीत। अधो मतलब होता है नीचे की तरफ, तल शेष भी उसको कहा जाता है, तल का मतलब भी नीचे। कैरिड फॉरवर्ड का मतलब और कैरी डाउन का आपने देखा, कैरिड फॉरवर्ड का मतलब क्या होता है, डाउन का मतलब नीचे, तो फॉरवर्ड का मतलब यहाँ आगे से तात्पर्य है, तो इसीलिए अग्रनीत कहा गया है, यानी आगे बढ़ाया हुआ। कैरिंग कॉस्ट का मतलब होता है रख रखाव की लागत, और कैश चेस्ट का मतलब होता है तिजोरी से, ऐसा चेस्ट जहाँ कैश रखा जाता है तो वो क्या होता है, सुरक्षित जगह यानी तिजोरी, नकदी रखने वाली सुरक्षित जगह। कैश डिस्काउंट का मतलब होता है नकदी छूट से, और कैश रजिस्टर का मतलब तो जानते ही हैं, बही खाते वाला जो रजिस्टर होता है। अच्छा, सीलिंग का मतलब यहाँ उच्चतम सीमा से तात्पर्य है, प्राइस से तात्पर्य होता है, लेकिन प्राइस का भी जो उच्च बिंदु होता है। इसके बाद सेंट्रल सेस का मतलब है केंद्रीय उपकर, सेस मतलब होता है उपकर, और सेसेशन का मतलब होता है समाप्ति। चार्ज अफेयर का मतलब है कार्यदूत से, और सिविल सूट का मतलब होता है सिविल वाद से, या उसी को आप कहते हैं ऐसे सामान्य बोलचाल की भाषा में दीवानी मुकदमा। दो तरह के मुकदमे होते हैं ना, न्यायालय भी दो तरह के होते हैं, दीवानी और फौजदारी, ये पहले से चले आ रहे हैं। तो फौजदारी में मार काट और <laughs> मतलब हत्या के जो मुकदमे हैं, क्रिमिनल केस हैं, वो सब चलते हैं, और दीवानी में जो सिविल केसेस होते हैं उनको देखा जाता है। तो वही है यहाँ पे सिविल सूट। इसके बाद क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज, ये तो बताने की आवश्यकता ही नहीं। क्लॉकवाइज मतलब घड़ी की सुइयां जिस दिशा में घूमती हैं उस दिशा में, यानी दक्षिणावर्त, एंटी क्लॉकवाइज यानी वामावर्त। क्लोजिंग बैलेंस का मतलब होता है रोकड़ बाकी, या उसी को कहा जाता है रोकड़ मतलब होता है धनराशि, पैसा, रोकड़ा। बाहुबली मूवी देखी होगी आपने, आप में से सभी लोगों ने देखी होगी। तो उसमें जब बाहुबली और भल्लाल देव अभी प्रिंस रहते हैं, अभी उनका कोई ऐसा कोरोनेशन नहीं हुआ रहता है, तो वो सिंहपुरम में जाते हैं चोर पकड़ने के लिए। तो वहाँ पर वो अशरफियाँ मांगता है, वो कहता है रोकड़ है, वो पूछता है कि मदिरा है, तो वो कहता है रोकड़ है। राजमौली खुद उस एक्टिंग को किए थे। तो <laughs> रोकड़ है तो वो अपना अशरफी की पोटली ले आके सामने उसके ऐसे फाड़ देता है, उसके बाद वो पूरा शराब के घड़े खोल देता है, तो वो मनोहरी वाला गाना चालू होता है। कहने का मतलब रोकड़ मतलब होता है पैसा। अब पैसे का नोट से भी तात्पर्य हो सकता है, सिक्कों से भी हो सकता है। पहले के समय में जो अशरफियाँ होती थी उनको रोकड़ कहा जाता था। तो चलिए आगे देखते हैं, थोड़ा सा ये पीछे वाला सिस्टम है रोकड़ बाकी। ये आमतौर पे जो बही वाले रजिस्टर होते हैं ना, उनमें अभी भी आप लिखा हुआ, या कभी कभी कुछ बैंकों के चेकों में भी लिखा हुआ रोकड़ बाकी, रोकड़ जमा, ये आप लिखा हुआ देख सकते हैं। हालांकि अब शब्दावली में काफ़ी परिवर्तन आ गया है, लेकिन अभी भी ये शब्द आपको मिल जाएगा, तभी ये चलन में है भी। बाकी शेष राशि इसका एक्चुअल मीनिंग होता है। इसके बाद यहाँ पे अगला शब्द आप देखें, ये है कॉर्शन। और कॉर्शन का या कॉर्शियन का मतलब होता है, थोड़ा सा अंग्रेज़ों की तरह से बोलेंगे तो कॉर्शन पढ़ेंगे, ठीक है, प्रोनाउंसिएशन। फिलहाल इसका मतलब होता है बल प्रयोग। इसकी भी स्पेलिंग ध्यान से देख लीजिएगा, COERCION, कॉर्शन, ठीक है।
प्रोनाउंसिएशन आपका ठीक होना चाहिए। किसी भी भाषा में शब्दों का उच्चारण ठीक करिएगा, तभी आप शुद्ध लिखेंगे भी और शुद्ध पढ़ेंगे भी। अच्छा, इसके बाद अगला वाला जो है उसको देख लेते हैं। कॉमेंसुरेट का मतलब होता है अनुरूप और कम्युनिकेशन गैप का मतलब क्या होता है? संप्रेषणा भाव या संप्रेषण का भाव। कम्यूटेड लीव का मतलब परिवर्तित छुट्टी और कम्यूटर का मतलब होता है दैनिक यात्री। कंपेशन का मतलब तो आप जानते ही हैं, अनुकंपा, कृपा। और कंपेंडियम का मतलब क्या होता है? सार संग्रह। और यहाँ देख रहे हैं आप कंपेंसेशन, तो प्रतिपूर्ति क्षतिपूर्ति से तात्पर्य होता है। अभी पीछे भी देखा है और यहाँ दूसरे ढंग से दिया हुआ है, स्पेलिंग का अंतर है, ध्यान दीजिएगा। यहाँ पे कंपेशन है और यहाँ पे कंपनसेशन है, दोनों में अंतर है, उच्चारण में अंतर है और दोनों भिन्न शब्द हैं। कंपनसेशन का मतलब आप जानते हैं मुआवजा होता है, कहते हैं इस घटना या इस नुकसान के एवज में मुझे इतना कंपनसेशन चाहिए, है ना, तो उसी को कहा जाता है। उसको प्रतिपूर्ति भी बोलते हैं, क्षतिपूर्ति भी बोलते हैं, सारे शब्दों का अर्थ एक ही है, प्रतिकर भी बोलते हैं। इसके बाद कॉम्प्लीमेंट्स का मतलब होता है समादर, इस काम के लिए मुझे इतने बेहतर कॉम्प्लीमेंट्स मिले। कॉम्प्लीमेंट्री का मतलब होता है मानार्थ और कंप्रेशन का मतलब होता है संपीड़न। कंपलसरी लिक्विडेशन का मतलब होता है अनिवार्य परिसमापन, और यहाँ आप स्पेलिंग भी ध्यान दीजिएगा। कंप्यूटर फ्रेंडली का मतलब कंप्यूटर मित्र और कॉन्सिलेशन का मतलब होता है सुलह। कॉन्करेंट ऑडिट का मतलब है समवर्ती लेखा परीक्षा। कॉन्करेंट लिस्ट आप पॉलिटी में पढ़ते हैं ना, वैसे ही यहाँ ऑडिट है। इसके बाद कॉन्डोन का मतलब होता है माफ़ करना और कन्फेशन का मतलब होता है संस्वीकृति या उसी को कहा जाता है इकबाल। इकबाल मतलब स्वीकार, स्वीकारोक्ति, जुर्म का इकबाल किया। अब यहाँ देखें तो यहाँ पे है कॉन्फिसेशन, इसका मतलब होता है अधिहरण या जब्ती, किसी चीज़ को जब्त कर लेना। इसके बाद नीचे देखें तो कन्वेंस का मतलब होता है मिलीभगत, और यहाँ पर आप देख रहे हैं कॉन्स्क्रिप्शन, इसका मतलब है अनिवार्य सैनिक भर्ती या अनिवार्य सेना की भर्ती, सेना की भर्ती मतलब सैनिक भर्ती। इसके बाद यहाँ कोसाइनी आप देख रहे हैं यानी प्रेषिती, प्रेषिती मतलब समझ रहे हैं प्रेषक और प्रेषिती जो होता है, प्रेषक यानी पत्र को भेजने वाला, प्रेषिती यानी उसको रिसीव करने वाला, यानी जिसे पत्र भेजा गया है। इसके बाद नीचे देखें तो कॉन्टेजुअस का मतलब होता है संसर्गिक और कॉन्टेमिनेशन का मतलब होता है संदूषण। संदूषण अर्थात किसी चीज़ को दूषित करना, खराब करना, प्रदूषण से भी तात्पर्य हो सकता है। नीचे उसी चीज़ को देखें, यहाँ थोड़ा सा मिस्टेक हुआ है, ये कॉन्टेमिनेशन का मतलब होता है संदूषण, स्पेलिंग इसकी आप देख रहे हैं, और इसके ठीक नीचे लिखा हुआ है कॉन्टिजेंसीज, इसका मतलब होता है आकस्मिक व्यय। ठीक, ये संदूषण आप ऊपर देख रहे हैं और आकस्मिक व्यय ये यहाँ पे इस स्पेलिंग के साथ जुड़ा हुआ है। अब इसके बाद आप देखें तो कॉन्ट्राबैंड का मतलब होता है विनिषिद्ध या निषिद्ध, उसी को कहा जाता है। वि उपसर्ग का इस्तेमाल किया गया है, असल इसमें जो शब्द है वो निषिद्ध ही है और वही मतलब भी है। उल्लंघन को आप क्या कहते हैं? कंट्रावेंशन कहते हैं। उल्लंघन यानी किसी चीज़ का अवमान।
इसके बाद नीचे देखें तो कन्विक्शन दोष सिद्धि को कहा जाता है, दोष सिद्ध करना। और कन्वे नोट का मतलब होता है वहन पत्र। कूलिंग ऑफ पीरियड का मतलब है उपशमन की अवधि, ठंडा करने का समय, ऐसे तो आप अर्थ निकालेंगे, लेकिन यहाँ पर प्रशासनिक ढंग से लिखेंगे तो हम कहेंगे उपशमन अवधि। कोरोनर का मतलब है मृत्यु समीक्षक और करस्पॉन्डिंग का मतलब तो आप जानते ही हैं, तदनुसार या तदनुरूप, जैसा रूप है उसके हिसाब से। इसके बाद कोरोबरेट का मतलब होता है संपुष्टि करना। कॉस्ट ओवररन का मतलब होता है लागत लंघन। और नीचे काउंटर बिड का आप देख रहे हैं तो जवाबी बोली, बिड का मतलब होता है बोली लगाना, वो नीलामी से तात्पर्य होता है, तो यहाँ काउंटर बिड है। काउंटर चार्ज यानी प्रत्यारोप, काउंटर का मतलब है वापस रिवर्स, उसका जो प्रतिक्रिया है वो यहाँ जुड़ जाएगा। कॉप का मतलब, अच्छा यहाँ देखें, काउंटर चार्ज का मतलब प्रत्यारोप हो गया, और काउंटरफिट कॉइन का मतलब होता है खोटा सिक्का। अभी खोटे सिक्के को हमने पीछे भी देखा था, तो उसके लिए दो स्पेलिंग आपको मिली। कॉप का मतलब होता है आकस्मिक राज्य परिवर्तन, जिसे कि आप तख्ता पलट कहते हैं। और कवरिंग लेटर का मतलब होता है सहपत्र, कवरिंग लेटर का तात्पर्य होता है सहपत्र से। क्रीमी लेयर यानी जो नवोन्नत वर्ग है। और क्रेडिटर का मतलब होता है लेनदार या ऋणदाता से। क्रेडिट स्क्रॉल का मतलब है जमा पत्रक से। क्रीम डेला क्रीम, इसका मतलब है उत्तरोत्तम, ये वर्ड आप देखिए। क्रॉस वोटिंग का मतलब है पक्षांतर मतदान से। क्रूशियल डेट का मतलब होता है, क्रूशियल मतलब होता है महत्वपूर्ण या निर्णायक, डेट मतलब आप जानते ही हैं, तो निर्णायक तिथि। इसके बाद कैरिकुलम वाइटी का मतलब होता है आत्मवृत्त से, आत्मवृत्त से। कट मोशन यानी कटौती प्रस्ताव। कट ऑफ डेट का मतलब विभेदक तिथि। और यहाँ पे आप देख रहे हैं साइफर टेलीग्राम का मतलब होता है, ये साइफर वर्ड है, इसको ध्यान दीजिएगा, CYPHER cipher. Cipher telegram का मतलब है बीज लेख तार, टेलीग्राम यानी तार और बीज लेख इसको कहा जाता है। इसके बाद डाटा प्रोसेसिंग तो आप जानते ही हैं, डाटा प्रक्रमण, प्रक्रमण ये प्रोसेसिंग की हिंदी है, बाकी डाटा को यहाँ पे डाटा ही कहा गया है और डाटा ही कहा जाता है। डेट ऑफ डिस्चार्ज का मतलब है कार्य मुक्ति तारीख। डेटिंग का मतलब यहाँ पे वो प्रेम वाली डेटिंग नहीं, तिथि निर्धारण से तात्पर्य होता है या कोई समय आप फिक्स कर रहे हैं, दिनांकन कर रहे हैं। डे बुक का मतलब रोज नामचा अर्थात डायरी से तात्पर्य है, जिसमें कि दैनिक क्रियाकलाप मतलब दैनिक जो आंकड़े हैं उन्हें दर्ज किया जाए। डेट अकाउंट मतलब निष्क्रिय लेखा या निष्क्रिय खाता। डेड वेट का मतलब होता है कुल भार। और डेथ कम रिटायरमेंट ग्रेचुइटी, ये एक लंबा सा यहाँ कई वर्ड इसमें मिले हुए हैं, तो डेथ कम रिटायरमेंट ग्रेचुइटी का मतलब होता है मृत्यु सह निवृत्ति या सेवानिवृत्ति उपदान, ग्रेचुइटी मतलब उपदान। इसके बाद आप यहाँ देखें डी ऑथराइजेशन का मतलब होता है प्राधिकार निरसन और डी कैटेगराइजेशन का मतलब होता है कोटि निरसन।
डिसीज्ड का मतलब है मृतक या दिवंगत, मतलब मरे हुए से तात्पर्य है। और डिकोड का मतलब तो आप जानते ही हैं, किसी चीज़ को डिकोड करना यानी उसके जो कोड है उन्हें तोड़ना, यानी कूटवाचन, कूट भाषा जो है उसे खोल कर पढ़ना। तो ये आपने देखा। इसके बाद डेकोरम का मतलब होता है शिष्टता या शालीनता से, उसे मर्यादा भी कहा जा सकता है। डिफेस मतलब विरूपित करना और डिफैक्टो मतलब होता है वस्तुतः, वास्तव में। इसके बाद डिफैल्केशन का मतलब होता है गबन, ठीक, गबन घोटाला, घोटाले को भी कहा जाता है, हालांकि घोटाले कई प्रकार के हो सकते हैं, गबन में पैसा खाया जाता है सीधे। डिफ़ॉल्ट का मतलब होता है व्यतिक्रम, बयाना या चूक भी कहा जा सकता है। आमतौर पे हमें मतलब डिफ़ॉल्ट जहाँ देखा जाता है तो उसको हम ये समझते हैं कि भाई फॉल्ट है तो इसका मतलब गलती से तात्पर्य है, लेकिन वो व्यतिक्रम या बकाया भी हो सकता है, डिफ़ॉल्टर, ठीक। डिज्योर का मतलब होता है विधता और डेलीगेटेड अथॉरिटी का मतलब है प्रत्यायोजित प्राधिकार, डेलीगेटेड अथॉरिटी यानी प्रत्यायोजित प्राधिकार, और डेलीगेशन ऑफ पावर्स यानी शक्तियों का प्रत्यायोजन। इसके बाद डी लाइसेंसिंग का मतलब तो आप जानते ही हैं, डी लग गया मतलब वो उलट गया, लाइसेंसिंग का उल्टा हो गया, तो यहाँ पर लाइसेंस रद्द करने से तात्पर्य हो गया। विलोम बनाना है तो यहाँ जैसे उपसर्ग और प्रत्यय जोड़ा जाता है वैसे ही प्रीफिक्स और सफिक्स का काम यहाँ चलता है। अच्छा, इसको लाइसेंस निरसन भी कहा जाता है, वही निरस्त करने से तात्पर्य है। इसके बाद डीमरेज का मतलब होता है विलंब शुल्क और डीनॉमिनेशन का मतलब क्या है, तो डीनॉमिनेशन का मतलब होता है अभिधान। डी नोवो का मतलब है नए सिरे से और डिपोर्टेशन का मतलब होता है निर्वासन या देश निकाला। डिपोज, यहाँ देख रहे हैं आप, डिपोज मतलब अभिसाक्ष्य देना। इसके बाद डिप्रेसिएशन का मतलब होता है मूल्यह्रास या अवक्षय। इसके बाद यहाँ देख रहे हैं आप डीरिलेक्शन ऑफ ड्यूटी, इसका मतलब है कर्तव्य की अवहेलना, ठीक है, मतलब कर्तव्य का पालन न करे तो उसके लिए शब्द है। विआरक्षण का मतलब होता है डी रिजर्वेशन, डी लगने का मतलब है कि उसका विपरीत हो जाएगा, बस यही बात है। उसी प्रकार से यहाँ आप देख रहे हैं डी सिचुएट का मतलब होता है निराश्रित, और देखिए डिटेंशन का मतलब है नज़रबंदी या उसी को रुकौनी कहा जाता है, एकदम ठेठ भाषा है, बाकी निरोध कहा जाता है। चलिए डेट्राइमेंट का मतलब यहाँ देख रहे हैं आप, डिट्राइमेंट का मतलब होता है अहित, और डायस नॉन का मतलब है अकार्य दिन या अदिन, मतलब बुरा दिन जहाँ की कोई काम ना हो रहा हो। डिफरेंशियल रेट का मतलब देखिए विभेदक दरें, डिफरेंशियल मतलब विभेदक, रेट मतलब दर। और यहाँ पे आप देख रहे हैं डिसएप्रोबेशन, डिसएप्रोबेशन का मतलब होता है अन अनुमोदन, एप्रोबेशन का मतलब है अनुमोदन, और उसमें जब डिस वर्ड लग गया तो ये उलट गया और ये हो गया अन अनुमोदन, या उसी को कहते हैं नापसंदगी या असहमति, पसंद जो नहीं आएगा उसके प्रति सहमति नहीं हो सकती। डिसबैंड का मतलब है तोड़ देना या भंग कर देना, और डिस्काउंट मतलब छूट, उसी को बट्टा भी कहा जाता है, मतलब जो छूट देगा उसको बट्टा लगेगा।
इसके बाद आप देख रहे हैं यहाँ पे नीचे डिस्क्रिशनरी ग्रांट, ठीक है, ये वाला आप देख रहे हैं। डिस्क्रिशनरी ग्रांट का मतलब होता है विवेकानुदान और डिस्क्रिशनरी पावर का मतलब होता है विवेकाधिकार, या उसी को कहा जाता है, मतलब अपने विवेक के द्वारा आप काम करें तो वो स्वेच्छा निर्णय कहलाता है या स्वेच्छा निर्णय अधिकार कहलाता है, मतलब अपनी स्वेच्छा से निर्णय लेने का अधिकार। इसके बाद यहाँ पे डिसफिगर का देख रहे हैं, विरूपित करना। फिगर मतलब होता है आकार देना और डिसफिगर का मतलब रूप बिगाड़ना। डिसऑनर ये चेक के तौर पे तो अस्वीकार करना, नकारना। डिसमिस का मतलब तो आप जानते ही हैं, बर्खास्त। डिसरप्शन का मतलब क्या होता है, विच्छिन्नता या विच्छिन्न कह सकते हैं। डिसेंट मतलब विमति या असहमति। डिजर्ट यहाँ आप नीचे देख रहे हैं। डिजर्वाइज का मतलब होता है अपकार, ये देखिए, और डिस्ट्रेस का मतलब होता है विपत्ति से, ठीक है। डिट्टो का मतलब यथोपरि, जैसे ऊपर लिखा गया है वैसे ही कहते हैं ना, यथोपरि, जैसा यथो ऊपरी, ऊपरी मतलब ऊपर। इसके बाद डिविडेंड, डिविडेंड का मतलब लाभांश, डिविडेंड फंड। डिवीजन बेंच का मतलब है खंडपीठ से, और डॉक का मतलब होता है डॉकयार्ड यानी गोदी, वही बंदरगाह से तात्पर्य है। गोदी मतलब वो माँ की गोदी नहीं। अच्छा, निर्वाह दान को डोल कहा जाता है और डोमिसाइल कहा जाता है अधिवास को। इसके बाद डोरमेट्री का मतलब होता है शयनशाला, मतलब जहाँ पे शयन किया जाए, सोने का कमरा। और नीचे देखिए डोवेटेलिंग का मतलब होता है डबचूल से, मतलब इसे आप क्रमवेशन समझ लीजिए। क्रमवेशन एक अच्छा शब्द है, इसको याद रखिएगा, यही प्रशासनिक शब्द में काम आएगा, क्रमवेशन, ठीक है। डाउन पेमेंट का मतलब तत्काल अदायगी है, और ड्रेस्टिक मीजर का मतलब होता है कठोर कार्रवाई या कठोर उपाय भी कहा जा सकता है। ड्राई प्रमोशन यानी निर्लाभ पदोन्नति, और ड्यू का मतलब तो आप देख ही चुके हैं, नियत, निश्चित किया हुआ, उसको देय या प्राप्त भी कहा जा सकता है। ड्यू डेट अभी पीछे देखा था तो फिर बताने की आवश्यकता नहीं है। हाँ, डाइंग डिक्लेरेशन का मतलब होता है मृत्युकालिक कथन, और ऐसा माना जाता है, कानून भी मानता है कि मरता हुआ आदमी जो है वो झूठ नहीं बोलता है, और उसका कहा हुआ कथन मतलब उसको ब्रह्म वाक्य माना जाता है, उसे मान लिया जाता है। तो अब यहाँ से फिर से अब अगला सिलसिला स्टार्ट होता है। तो पहला वर्ड आप ई से देख रहे हैं, ईयर मार्क, और इसका मतलब है अलग से चिन्हित करना या उद्दिष्ट करना। अर्नेस्ट मनी का मतलब होता है बकाया, बयाना या अग्रिम जो एडवांस दिया जाता है उसको कहते हैं। इकोनॉमी स्लिप का मतलब है किफ़ायत पर्ची, और इफेक्टिव का मतलब तो आप जानते ही हैं। और यहाँ देखें एलोक्वेंस का मतलब होता है वाक पटुता, ठीक, वाक कौशल को कहा जाता है। इसके बाद एलुसिडेशन का मतलब होता है विशदीकरण, यानी व्यापक करना, किसी को फैलाना, किसी चीज़ को फैलाना। एम्बॉस का मतलब है अधिकृत सील लगाना या समुद्र मृत कहा जाता है। ये कुछ विचित्र जो अनुवाद है ना, इसको जाने दीजिए। अधिकृत सील लगाना यानी मुहर लगाना किसी पर। जैसे आप पढ़ते हैं ना कि हड़प्पा और मोहनजोदड़ो में बाहर की विदेशों की जो इस्तेमाल की जाने वाली सीलें हैं यानी मुहरें हैं वो प्राप्त हुई हैं। मुहर से तात्पर्य यहाँ सोने के सिक्कों से नहीं है, एक अथॉरिटी का सिंबल होता है, चिन्ह होता है, उसको कहा जाता है। इसके बाद इम्पैनल्ड ऑफिसर का मतलब है नामिकागत अधिकारी।
और यहाँ आ जाइए, इम्पैनलमेंट का मतलब होता है नामिकायन या पैनल बनाने से तात्पर्य होता है, पैनल का निर्माण करने से। एन बोले का मतलब एक साथ और एन चेयर टेलीग्राम का मतलब है शब्दबद्ध तार। एनक्लेव का मतलब होता है विदेशी अंतर्क्षेत्र, उसको यहाँ ऐसे ही ट्रांसलेट कर दिया है। इसके बाद इनकम्बरेंस का मतलब होता है विलंगम या भार से तात्पर्य होता है। इसके बाद एंडोर्स है पृष्ठांकन करना, एंडोर्समेंट है ना, बेचान करना भी कहा जाता है, सही करना भी कहा जाता है, लेकिन इसका जो प्रशासनिक अर्थ है वो होता है पृष्ठांकन। और एंडोमेंट का मतलब होता है विन्यास, विधि भी कहा जा सकता है। एनलिस्ट का मतलब होता है भर्ती करना या भर्ती होने से भी तात्पर्य है, नाम लिखना, सूची में नाम चढ़ाना, ये सब उसी से जुड़ा हुआ है। एंट्रस्ट का मतलब होता है सौंपना और एंट्री तो आप जानते ही हैं। इसके बाद यहाँ देखें एफिमेरल फाइल का मतलब होता है अल्पकालिक मिसिल, फाइल को मिसिल कहा जा रहा है बार बार, वो ध्यान दीजिएगा। और एपिटोम का मतलब है निष्कर्ष, उसी को सारांश भी कहा जा सकता है। एरेटा का मतलब होता है शुद्धि पत्र। Errors and omissions accepted, E and OE, इसको शॉर्टकट में आप लिखा हुआ अक्सर देख सकते हैं, मतलब वही भूल चूक लेनी देनी। अब यहाँ आ जाते हैं तो एस्केलेटिंग का मतलब होता है बढ़ती हुई और स्टेट का मतलब होता है संपदा। ध्यान दीजिएगा ये STATE state नहीं है, स्टेट है, स्टेट, ठीक, रियल स्टेट जो आप कहते हैं, इसमें ई लगा हुआ है। और इसके बाद आगे बढ़ें, यहाँ देखें एटिक्वेट का मतलब होता है शिष्टाचार और इवेंचुअल रेमेडी का मतलब होता है अंतोपचार, अंतिम उपचार। एवरेंस पे का मतलब पृथक्करण चेतन और एक्स कैडर पोस्ट का मतलब होता है संवर्ग बाह्य पद या कैडर के बाहर वाला जो पद होता है। कैडर शब्द का आप इस्तेमाल कर सकते हैं और आमतौर पर आयोग भी जो विकल्प देता है उसमें ये प्रयोग करेगा, तो कैडर के बाहर वाले जो पद होते हैं। एग्जाम्पलरी बिहेवियर का मतलब होता है अनुकरणीय व्यवहार और एक्स ग्रेशिया ग्रांट का मतलब होता है अनुग्रह अनुदान। एग्जिम का मतलब होता है आयात निर्यात, एक्स इंडिया मतलब भारत से बाहर, एग्जिट पॉलिसी का मतलब बहिर्गमन नीति या निकास नीति, एक्स ऑफिसों का मतलब तो आप जानते ही हैं पद पर आसीन या पदेन, पदेन का मतलब पद पर आसीन, किसी पद पर बैठा हुआ। एक्सोनरेट का मतलब होता है आरोप मुक्त करना और एक्स पार्टी का मतलब है एक पक्षीय। एक्सपेट्रिएशन का मतलब है देश निकाला, ठीक, एक्सपेट्रिएशन मतलब देश से बाहर निकालना। कार्योत्तर यानी आप कैसे लिखेंगे, एक्स पोस्ट फैक्टो, तीन अलग अलग शब्दों को एक में मिला लिया गया। ये एक्स जो है ये भी शब्दों को विपरीत कर दे रहा है, हमेशा नहीं लेकिन अधिकतर मामलों में। इसके बाद एग्जोर्शन को आप देख रहे हैं तो इसका मतलब होता है उद्दीपन या धन ऐंठने से भी तात्पर्य होता है, उकसाने से भी तात्पर्य होता है। उद्दीपन का मतलब यहाँ पर उकसाना है। फेस वैल्यू का मतलब अंकित मूल्य है और फैक्ट फाइंडिंग मतलब तथ्यान्वेषण है, तथ्यों को खोजना। यहाँ आप देख रहे हैं फाल्सिफिकेशन ऑफ अकाउंट्स का मतलब है लेखा मिथ्याकरण, जो अकाउंट्स हैं उनमें धोखाधड़ी, चालबाजी। और फिजिबिलिटी स्टडी का मतलब होता है साध्यता रपट, साथ में फेदर बेडिंग का मतलब होता है अधिरोजगार, यहाँ देख रहे हैं आप।
फीडबैक यानी पुनर्भरण, प्रतिपुष्टि या प्रतिक्रिया भी कहा जा सकता है। और फिशियस, यहाँ देखें, फिक्शियस का मतलब होता है फर्जी या कल्पित। फिलिंग क्लर्क का मतलब होता है फाइलकार। और फिंगरप्रिंट का मतलब तो आप जानते ही हैं, अंगुली छाप होता है, ये तो सभी लोग दे रहे हैं। फायर फाइटिंग मतलब अग्निशमन। और यहाँ देख रहे हैं फर्स्ट इन फर्स्ट आउट मतलब पहली आई पहली जाई, पहले आओ पहले जाओ, पहले आओ पहले पाओ, है ना। लेकिन यहाँ पाने से नहीं, जाने से तात्पर्य। फिजिकल मतलब राजकोषीय होता ही है। और यहाँ पे आप देख रहे हैं फिक्सर्स है और साथ में फ्लैट रेट है, ये जुड़ने से तात्पर्य होता है। किसी चीज़ को जब संलग्न किया जाता है तो इस शब्द का इस्तेमाल किया जाता है। बाकी फ्लैट रेट का मतलब एक समान दर होता है, सपाट दर भी कहा जा सकता है, लेकिन ये न समझ में आए तो आप समझ लीजिए एक समान दर। फ्लाई लीफ मतलब यहाँ पर कोरे पन्ने से तात्पर्य होता है, उड़ती हुई पत्ती से नहीं। शाब्दिक अर्थ तो यही निकलता है कि भाई हवा में पत्ती उड़ रही है, लेकिन यहाँ पर कोरा पन्ना। फॉलो अप मतलब अनुवर्तन। और फॉरफिट का मतलब होता है जब्त करना या समपहरण करना। अपहरण करने का मतलब है किसी चीज़ को गायब करा देना अपने बूते बलपूर्वक, तो यहाँ पर जब्त करने से तात्पर्य। फोर फाइल का मतलब होता है जीवन पर्यंत या आजीवन। और यहाँ आप देख रहे हैं फॉर्ट्यूटियस सर्कमस्टेंसेस, इसका मतलब है अप्रत्याशित घटना से, ऐसी घटना जिसकी की प्रत्याशा यानी अंदाज या उसकी आशा न की गई हो। तो यहाँ तक हमने देखा है, अभी बहुत सारे शब्द बचे हुए हैं, इसमें इतना ही। प्रशासनिक शब्दावली की ये हमारी दूसरी क्लास है, तो आइए आगे चलते हैं। यहाँ हम एफ से देख रहे थे, कुछ वर्ड्स को हमने देखा था, कुछ और कंप्लीट करने हैं। तो फॉरवर्डिंग लेटर का मतलब होता है अग्रेषण पत्र, ऐसा पत्र जिसे कि फॉरवर्ड किया गया हो, अग्रेषित किया गया हो। फ्री होल्ड का मतलब होता है पूर्ण स्वामित्व। फ्री ऑन बोर्ड का मतलब है पोत पर्यंत निःशुल्क, ठीक, निःशुल्क से तात्पर्य है। इसके बाद फ्री ऑन रेल का मतलब है रेल पर्यंत निःशुल्क, जिस पर फ्री लग गया वो निःशुल्क हो जाएगा, सीधी बात है। फ्री राइडर मतलब संघेतर लाभार्थी, और फ्रीज का मतलब कीलन से तात्पर्य होता है, यहाँ पर जमाना लेकिन यहाँ पर कीलित करने से तात्पर्य होता है। फ्रेश रिसिप्ट का मतलब होता है नई पावती, और फ्रिक्शनल अनएम्प्लॉयमेंट का मतलब है अस्थायी बेरोजगारी। general बॉडी यानी साधारण निकाय या साधारण सभा। general पावर ऑफ अटॉर्नी यानी मुख्तारनामा, जो आम मुख्तारनामा होता है उसको कहा जाता है। जीनियस ऑफ लैंग्वेज, तो इसको कहेंगे, यहाँ देखें भाषा की प्रकृति। और ग्लेरिंग का मतलब होता है सुस्पष्ट। गोल्डन हैंडशेक यानी स्वर्णिम विदाई, हाथ मिला के विदा हो गए। और गुड ऑफिसेस का मतलब है मध्यस्थता। गवर्नमेंट state यानी राज्य संपदा, state का हमने पीछे देखा था जब ई से हम देख रहे थे तो हमने देखा था इसका मतलब होता है संपत्ति। अब गवर्नमेंट लग गया है तो उसी हिसाब से आप कन्वर्ट कर सकते हैं। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया कंसर्न यानी भारत सरकार के जो प्रतिष्ठान है उनसे तात्पर्य है। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया अंडरटेकिंग यानी भारत सरकार उपक्रम। आप देखते हैं ना कि भारत सरकार का एक उपक्रम किसी भी संस्था के बोर्ड के साथ ये लगा रहेगा तो इसका मतलब है कि वो गवर्नमेंट की है।
मतलब सेंट्रल गवर्नमेंट की है। इसके बाद यहाँ देख रहे हैं आप ग्रेजुएटेड टैक्सेशन यानी क्रमवर्धी कराधान, टैक्सेशन मतलब होता है कराधान। ग्रांट इन एड यानी सहायता अनुदान, और ग्रेपेवाइन का मतलब क्या होगा, तो इसका मतलब होता है अपुष्ट समाचार, ऐसा समाचार जिसकी की पुष्टि, जिसकी की प्रामाणिकता ना हो, मतलब उसे प्रमाणित न किया गया हो। ग्रेचुइटी मतलब उपदान होता ही है। ग्रीन हैंड का मतलब अनाड़ी, हरे हाथों वाला यानी अनाड़ी व्यक्ति जो कि अपने काम को ठीक ढंग से नहीं जानता है। ग्रॉस एब्यूज़ का मतलब होता है घोर दुरुपयोग। ग्रुपिंग एंड ग्रेडिंग का मतलब है वर्गीकरण और कोटिकरण, या उसी को वर्गीकरण और पदक्रमण भी कहा जाता है। हैंडलिंग ऑफ डैक का मतलब होता है कार्रवाई करना, ये डाक से तात्पर्य है, यहाँ डैक नहीं है डाक है, मतलब डाक सेवा से। कुल मिलाकर हैंडलिंग का मतलब यहाँ पे कार्रवाई से तात्पर्य होता है। इसके बाद यहाँ देखिए आप, हाउलेज का मतलब होता है ढुलाई से, या ढुलाई खर्च से भी कभी कभी देखा जाता है, दोनों में अंतर है। हैजार्ड का मतलब होता है जोखिम, और हेल्थ रिसोर्ट का मतलब होता है आरोग्याश्रम, मतलब जहाँ की आरोग्य धारण किया जा सके, या सैरगाह जहाँ के अच्छा स्वास्थ्य करने के लिए लोग ऐसे ही हवा पानी बदलने के लिए जाते हैं। ये पहले के समय में होता था कि भाई गर्मी में शिमला चले जाइए, प्रदूषण से आप मुक्त हो जाएंगे। अब आजकल किसी को फुर्सत ही नहीं है। इसके बाद हियरसे का मतलब होता है सुनी सुनाई, यहाँ देख रहे हैं आप अनुश्रुति पर तात्पर्य है। यहाँ आप देखें तो यहाँ थोड़ा सा करेक्शन कर लीजिएगा, ये यान नहीं है बल्कि वैन है, वी यहाँ पे होना चाहिए था जो कि वाई लिखा हुआ है। तो हर्स वैन का मतलब होता है शव वाहन, ऐसी गाड़ी जो कि लाशों को ढोती है। अच्छा, इसके बाद here apparent का मतलब होता है प्रत्यक्ष वारिस, और here in before इसका मतलब है इसमें इससे पूर्व, इसमें इससे पूर्व, ठीक है, ये here in before. Here under का मतलब इसके नीचे या एतद धीन भी कहा जाता है। हाई फेरियर फ्लेयर का मतलब होता है अति सफल, मतलब ये किसी बहुत ज़्यादा जो सफलतम व्यक्ति होता है उसके लिए इस्तेमाल किया जाने वाला जुमला है, कभी कभी चिढ़ाने के लिए भी इस्तेमाल किया जाता है। हायरिंग एंड फायरिंग का मतलब रखना और निकालना होता है, you are hire and you are fired, ठीक है। इसके बाद हिस्ट्री शीट का मतलब है इतिवृत्त से। होलोग्राफ का तो मतलब आप जानते ही हैं, स्वलेख से तात्पर्य होता है। होमेज मतलब श्रद्धांजलि होता है। हॉनरिफिक प्रीफिक्स का मतलब होता है सम्मानजनक शब्द, ठीक। और ह्यू एंड क्राई का मतलब दुहाई देना, ठीक, ये देख रहे हैं आप। ह्यूटमेंट का मतलब होता है अस्थायी इमारत, और हाइपोथिकेशन का मतलब होता है माल बंधन, या उसी को आडमन भी कहा जाता है। अब ये कुछ विचित्र शब्द जो है उनको जाने दीजिए, माल बंधन से तात्पर्य है। एबिडेम का मतलब है, या एबिड भी कहा जाता है, इसका मतलब है वही, ये एक अव्यय है हिंदी के हिसाब से। आइडेंटिकल का तो आप जानते ही हैं, समरूप से तात्पर्य है, मतलब तद्रूप भी कहा जा सकता है, एक जैसा भी कहा जा सकता है, कई सारे इसके लिए शब्द हैं, सबका अर्थ एक ही है। इमीडिएटली यहाँ आप देख, प्रेसेडिंग का मतलब होता है, यहाँ देख रहे हैं आप इमीडिएटली प्रेसेडिंग, इसका मतलब है ठीक पूर्ववर्ती या ठीक पहले का। इम्यून का मतलब उन्मुक्त, और इम्पेडिमेंट का मतलब होता है अड़चन या बाधा। इम्परेटिव का मतलब होता है लाजमी या अनिवार्य।
अनिवार्य से तात्पर्य होता है, उसी को लाजमी कहा जाता है, उसमें कोई बड़ी बात नहीं है। अब इसके बाद यहाँ से देखिए तो यहाँ आप देख रहे हैं इम्पर्सनेशन का मतलब है छद्म रूपण या प्रतिरूपण। यहाँ देख रहे हैं आप, इम्प्लिकेट का मतलब होता है फांसना या फंसाना। इम्पोस्ट का मतलब होता है महसूल, जिसे कि चुंगी भी कहा जाता है। और इम्पाउंड मतलब परिबद्ध करना। इम्प्रेस्ड का मतलब होता है अग्रदाय। और इम्प्रॉपर का मतलब है सुधार प्रवण, जो कि अभी तक प्रॉपर नहीं है। इम्पुटेशन का मतलब अभ्यारोपण या लांछन। इन एबियंस का मतलब होता है प्रास्थगित। और इन कैमरा यानी बंद कमरे में। और इंसिडेंस ऑफ पेंशन, इसका मतलब होता है पेंशन भार से। इंसाइट का मतलब है भड़काना या उकसाना, या स्पेलिंग ध्यान दीजिएगा, भड़काना, उकसाना या उद्दीप्त करना। उद्दीप्त करने का मतलब भी वही होता है, उकसाने से ही। इनकॉन्टिगो का मतलब होता है अज्ञात या गुप्त रूप से। जैसे यूट्यूब में एक मोड होता है, सर्च मोड में ये एक ऑप्शन होता है चश्मे वाला, तो इसे अगर आप ऑन कर देते हैं तो आप एकदम नए सर्च मतलब वहाँ पे सर्च करने वाले बन जाएंगे। जो प्रीवियस आपके सर्च नोट है, मतलब जिन चीज़ों को आपने खोजा है वो सब वहाँ से डिलीट हो जाएगा, आप नए सिरे से एकदम फ्रेश किसी भी चीज़ को देख सकते हैं। तो ये मोड होता है, मतलब गुप्त रूप से आप सर्च कर सकते हैं एक नए व्यक्ति के तौर पे। अब इसके बाद इंटेंचर का मतलब होता है विलेख या दस्तावेज। इंडिक्ट का मतलब होता है अभ्यारोपित करना, INDICT। और इंडोर्समेंट का मतलब तो पीछे आपने देखा ही था, इसको बेचान भी कहते हैं, पृष्ठांकन कहते हैं, सही शब्द वही है, वो आप देखें। इन्फीरियर मतलब निम्न या अवर। और इन्फ्लेटेड बिलिंग का मतलब होता है स्फीत बिलन। इन्फ्लेटेड मतलब स्फीति से युक्त, तीव्रता से युक्त, उठान से युक्त, ये भी कहा जा सकता है। अच्छे शब्दों को ही चुनेंगे और अच्छे शब्द ही परीक्षा में आएंगे, नहीं तो बोलचाल के बहुत सारे शब्द हैं। अच्छा, आधारित संरचना जो होती है, आधारिक संरचना यानी आधार से जुड़ी हुई जो संरचना होती है, या उसी को आप इंफ्रास्ट्रक्चर कहते हैं, तो वही इंफ्रास्ट्रक्चर है। और संरचना ही जानिए, आधारित संरचना भी कहा जा सकता है। इसके बाद इन्फ्रिंज का मतलब होता है अतिलंघन और इनिशियल्स का मतलब होता है आद्यक्षर। इनपुट मतलब निर्विष्ट और इंटेंशनली का मतलब होता है साभिप्राय या साशय, आशययुक्त। इंटर एलिया का मतलब होता है के साथ साथ, किसी चीज़ के साथ साथ, तो ऐसे शब्द का हम इस्तेमाल करते हैं। इंटरसेप्शन का मतलब होता है अंतर्ग्रहण, रोक लेना या अंतरावरोधन। मतलब तीन शब्द इस्तेमाल किए गए हैं, अंतर्ग्रहण या फिर रोक लेना या अंतरावरोधन। अब जो शब्द आपको मिल जाए उसे आप चुन लीजिएगा, इसलिए तीनों शब्द आपको याद होने चाहिए। इंतरिम का मतलब अंतरिम ही होता है, जो कि अंतिम ना हो, अंतरिम हो। इनवायस यानी बीजक। इनवार्ड जर्नी का मतलब होता है अंतयात्रा या अंतःयात्रा। इनवार्ड रजिस्टर का मतलब होता है आवक रजिस्टर या आवक पंजी। इनवार्ड रिटर्न्स का मतलब होता है आवक विवरणियाँ। और यहाँ आप देख रहे हैं एप्सो फैक्टो का मतलब होता है स्वयमेव, खुद से।
एप्सो जियोर का मतलब होता है विदिता। ISD यहाँ जानते ही हैं आप, ये डायलिंग से तात्पर्य है international subscriber dialling, ISD, ISD code, STD code. Issue का मतलब होता है निर्गम या जारी करना, कहते हैं कि ये चीज़ इश्यू कर दी है, आपको पहुंच जाएगी। अच्छा, यहाँ देख रहे हैं आप इटनरी का मतलब होता है यात्राक्रम। ज्वाइन का मतलब तो आप जानते ही हैं, अब ज्वाइन का मतलब जुड़ना होता है शाब्दिक तौर पे, लेकिन यहाँ पर ज्वाइन का मतलब नौकरी का पदभार ग्रहण करने से तात्पर्य होता है। ज्वाइंट एनुटी का मतलब होता है संयुक्त वार्षिकी, और ज्वाइंट इंटेलिजेंस स्टाफ का मतलब होता है संयुक्त आसूचना कर्मचारी वर्ग। ज्यूरिडिक्शन का मतलब तो आप जानते ही हैं, कोर्ट के ज्यूरिडिक्शन पढ़ते पढ़ते आपको पता हो गया है। जुवेनाइल, यहाँ नीचे आप देख, जुवेनाइल डेलिनक्वेंसी का मतलब होता है किशोर अपराध वृत्ति, ठीक है। जुवेनाइल मतलब होता है किशोर, किशोर अवस्था से तात्पर्य होता है, और अपराध वृत्ति को कहा जाता है डेलिनक्वेंसी। याद रखिएगा ये दोनों शब्द अलग अलग भी पूछे जा सकते हैं, फिलहाल ये एक साथ हैं। कीबोर्ड का मतलब आप जानते ही हैं, बाकी किक बैक का मतलब होता है उत्कोच, उत्कोच समझ रहे हैं, घूस या रिश्वत। अच्छा, किंग परसुअल का मतलब होता है कृपापूर्वक अवलोकन करना, और लैंड रिक्लेमेशन का मतलब होता है भूमि पुनरुद्धार। लैंड टेन्योर का मतलब होता है पट्टेदारी या भूधृति उसको कहा जाता है, भूमि कितने समय तक धारण कर रहे हैं। लैप्स का मतलब है बीत जाना या व्यपगत होना या गलती, ठीक है, गलती से तात्पर्य होता है। लेटरल रिलेशंस का मतलब है पार्श्विक संबंध से। और आइए अब आगे चलते हैं। यहाँ देखिए आप लैटिट्यूड दिया हुआ है, तो लैटिट्यूड का यहाँ पर मतलब है छूट या ढील से, वो लॉन्गिट्यूड और लैटिट्यूड में मत जाइएगा। ले बिफोर वही कहा जा रहा है ना, यहाँ जो शब्द है उनकी प्रशासनिक शब्दावली या प्रशासनिक अर्थ ही उनका दिमाग में रखना है। ले बिफोर का मतलब होता है पेश करना, सामने रखना, या उसी को कहते हैं प्रस्तुत करना, तीनों का मतलब एक है। लीफलेट का मतलब है पर्ची से, और लीप फ्रॉगिंग का मतलब होता है उछाल से। लीप ईयर आप जानते ही हैं। लीज कम सेल डीड का मतलब होता है लीज कम सेल डीड, इसका मतलब है पट्टा या बिक्री विलेख से। लीज्ड एकोमोडेशन का मतलब होता है पट्टा आवास से, और लीज होल्ड का मतलब होता है पट्टे पर या पट्टा धृति, पट्टा धारण करने की अवधि कुल मिलाकर। लीव इनकैशमेंट का मतलब होता है, यहाँ आप देख रहे हैं, ये देख रहे हैं, लीव इनकैशमेंट का मतलब होता है छुट्टी के बदले नगद भुगतान, छुट्टी भुनाने से तात्पर्य होता है, भुनाना यानी पैसा कमाना। लिगेसी का मतलब होता है वसीयत संपदा, विधि से तात्पर्य है, मतलब विधि विषयक है। और लेनेंसी बायस का मतलब होता है शैथिल्य उदारता या शैथिल्य सहिष्णुता, शिथिलता युक्त। लेवी का मतलब होता है उद्ग्रहण या उगाही कहा जाता है, और लीन का मतलब होता है लियन भी कहते हैं, लीन भी कहते हैं। अब इसके कई सारे प्रोनाउंसिएशन है, आप अमेरिकन इंग्लिश को फॉलो कर रहे हैं कि ब्रिटिश, इस पर डिपेंड करता है। हालांकि जितने आप देखते हैं ना एडमिनिस्ट्रेटिव वर्ड या जितनी ये वोकेबुलरी दिखाई देती है, इसमें जो प्रोनाउंसिएशन होता है वो ब्रिटिश लहजे में ही किया जाता है, मतलब जो ब्रिटिश इंग्लिश है, असल में इंग्लिश वहीं की है, इंग्लैंड से ही जन्मी, तो वही वाला तरीका अख्तियार किया जाता है। फिलहाल आगे चलते हैं।
तो यहाँ हमने देखा पुनर्ग्रहणाधिकार इसको कहा जाता है। लीन या लियन का मतलब होता है पुनर्ग्रहणाधिकार। लियन जो वर्ड है ना, मतलब लियन जो इसका प्रोनाउंसिएशन है ये ब्रिटिश टोन में है और लीन कहा जाता है अमेरिकन टोन में, तो दोनों में कोई खास अंतर नहीं। इसके बाद लाइटनिंग काल का मतलब होता है तड़ित काल, तड़ित मतलब बिजली। लिक्विडेटेड डैमेजेस का मतलब होता है परिनिर्धारित नुकसानी और लेवरी अलाउंस का मतलब होता है वर्दी भत्ता। लाइव स्टॉक का मतलब तो आप जानते ही हैं और लॉबिंग का मतलब होता है पक्ष जुटाओ, यानी अपना पक्ष जुटाना। लॉग इन पीरियड का मतलब परिबंधन अवधि है। लोकस स्टैंडिंग का मतलब होता है, यहाँ आप देख रहे हैं लोकस स्टैंडिंग का मतलब होता है अधिस्थिति या सुने जाने का अधिकार। लॉन्ग हैंड का मतलब हाथ से लिखाई या हस्तलेखन। शॉर्ट हैंड और लॉन्ग हैंड, ये शॉर्ट हैंड आपको आना चाहिए APS की परीक्षा में, अच्छे मतलब आपको सेलेक्ट होने के लिए, अच्छा और बुरा नहीं बल्कि सिलेक्शन के लिए आपको अनिवार्य रूप से शॉर्ट हैंड आना चाहिए। चलिए, लूज चेंज का मतलब होता है रजगारी चिल्लर, मतलब जो फुटकर पैसा होता है उसको खरीज भी कहा जाता है, खेरीज नहीं कहा जाता है, खरीज कहा जाता है। अच्छा, लोवेस्ट रंग का मतलब होता है निम्नतम सोपान और लमसम का मतलब होता है, लमसम लोग बहुत तेज बोल देते हैं, इसका मतलब होता है एक मुश्त, एक बार में जो अदायगी की जाती है एक राशि। मशीनरी ऑफ गवर्नमेंट यानी शासन व्यवस्था। मेडन नेम का मतलब होता है पूर्व नाम और मैंडेटरी का मतलब होता है आज्ञापरक। इसके बाद मैन डेज का मतलब होता है श्रम दिन, श्रम दिवस इन्हें कहा जाता है। मैनिंग का मतलब है कार्मिक आवश्यकता, कार्मिक आवश्यकता। मैनुअल का मतलब होता है कोई नियमावली, ठीक है, यूजर मैनुअल आप पढ़ते हैं ना, किसी भी सामान के साथ मिलता है तो नियमावली से तात्पर्य होता है, उसको दीपिका भी कहा जा सकता है। पुस्तिका कहना सही नहीं है मेरे ख्याल से, बाकी अगर अर्थ में है ये अर्थ में रहेगा भी नहीं, नियमावली से तात्पर्य। अच्छा, मार्कर, मार्कर ही कहेंगे। मस्कट मतलब होता है शुभंकर, किसी भी बड़े खेल आयोजन में आप देखते हैं मस्कट होता है या किसी भी चीज़ का मस्कट होता है अपना, तो ये चीज़ है। मेडिकल रीइम्बर्समेंट का मतलब होता है चिकित्सा व्यय प्रतिपूर्ति और मेगापोलिस का मतलब होता है महानगर, उसको बृहत नगर भी कहा जा सकता है। मेरिट ब्यूरोक्रेसी का मतलब है गुणवान अधिकारी तंत्र और यहाँ आप देख रहे हैं मेटल रोड का मतलब होता है पक्की सड़क, मेटालिक रोड, हालांकि ऐसी कोई रोड नहीं है जो कि इस तरह की हो। मिडवाइफरी का मतलब है प्रसूति विद्या और मिडवाइफ मतलब क्या होता है, जो प्रसूति कराने वाली दाइयाँ होती हैं। इसके बाद नीचे चलें तो मिस एप्रोप्रिएशन का मतलब होता है दुर्विनियोजन, विनियोजन मूल शब्द है और उसमें भी नियोजन मूल शब्द है, इसमें दो उपसर्ग एक साथ काम कर रहे हैं, दुर और वी, ठीक है, दुर और वी, इसमें दो उपसर्ग लगे हैं फिलहाल। मिसकैरेज ऑफ जस्टिस यानी न्याय की हत्या या घोर अन्याय कहा जा सकता है, न्याय की हत्या हो रही है तो घोर अन्याय ही हो रहा है। यहाँ आप नीचे देखें तो मिस रिप्रेजेंटेशन, ठीक, मिस लगा यानी ये उलट गया, रिप्रेजेंटेशन का उल्टा हो गया, यानी यहाँ पर अन्यथा कथन से तात्पर्य, ऐसा कथन जो कि उचित ना हो। मॉडस ऑपरेंडी का मतलब होता है कार्य प्रणाली और मॉनिटर का मतलब तो आप जानते ही हैं, मॉनिटर करना भी होता है और अनुवीक्षण उसको कहा जाता है, अन्वीक्षण करना।
इसके बाद मोनोग्राम है। मोनोग्राम का मतलब होता है नाम चिन्ह और अधिस्थगन कहा जाता है मॉर्टोरियम को। इसके बाद मोशन ऑफ कॉन्फिडेंस यानी विश्वास प्रस्ताव। मोटो का मतलब होता है आदर्श वाक्य। माउथ पीस का मतलब होता है मुख्य पत्र या मुखपत्र उसको कहा जाता है। असल में मुंह को मुख्य माना जाता है तो कहीं कहीं मुख्य पत्र, लेकिन मुखपत्र होता है असल में। शुद्ध हिंदी इसकी जो मुखपत्र यहाँ लिखी हुई है वही है। म्यूटेशन का मतलब यहाँ पे नामांतरण से है। अभी बायो में चले जाएंगे तो वहाँ उत्परिवर्तन कहा जाएगा। चलिए अब यहाँ देखें तो यहाँ आप देख रहे हैं, यहाँ पर है म्यूटैटिस म्यूटेंडिस। ये एक अच्छा शब्द है, म्यूटैटिस म्यूटेंडिस। इसका मतलब होता है आवश्यक परिवर्तनों सहित, जितने परिवर्तन आवश्यक हैं उनको समेटे हुए। इसके बाद आप नीचे देख रहे हैं तो म्यूटिलेटेड का मतलब होता है कटा फटा या विकृत। नेसेंट का मतलब, नेसेंट इंडस्ट्री का मतलब होता है नवजात उद्योग और नाइस का मतलब होता है नहीं पक्ष या इनकार पक्ष कहा जाता है। नो क्लेम बोनस का मतलब है अदावी छूट और नो डेलीगेसी का मतलब होता है केंद्रक अभिकरण। नो डिमांड सर्टिफिकेट यानी बेबाकी प्रमाण पत्र। नो अद्रेशन का मतलब होता है अपालन या पालन विहीन कहा जा सकता है। नॉन एज मतलब अवयस्कता, यहाँ देख रहे हैं आप। नॉन सिलेक्शन पोस्ट का मतलब होता है अप्रवण पद और माफ़ कीजिएगा, not applicable का मतलब होता है लागू नहीं, जो एप्लीकेबल ना हो। Not available आप जानते ही हैं। नोटिस ऑफ मोशन का मतलब होता है प्रस्ताव सूचना। नल एंड वॉइड का मतलब होता है बातिल और शून्य, ठीक है, नल मतलब क्या, शून्य। इसके बाद ऑफिस मेमोरेंडम का मतलब है कार्यालय ज्ञापन और ऑफिस नोट का मतलब होता है कार्यालय टिप्पणी। ये पत्रों के प्रकार होते हैं। इसके नीचे आप देखें तो ऑफिशियल डोम का मतलब होता है अफसरशाही और ऑफिशियल लीज का मतलब होता है, ऑफिस लीज का मतलब होता है कार्यालयी भाषा या कार्यालय में काम आने वाली भाषा। ऑफ the record का मतलब है अप्रकाशनीय, रिकॉर्ड से हटकर जो होता है, सीधी बात है। ओके मतलब तो आप जानते ही हैं। ओपन डे मतलब मुक्त दिवस होता है। आउटफिट अलाउंस का मतलब होता है परिधान भत्ता और पेरी पैसू का मतलब होता है के साथ साथ या समान गति से या समरूप उसी को कहा जाता है। पेंडेंट एलिट का मतलब होता है वादकालीन और पेंशन पे ऑर्डर का मतलब है पेंशन पट्टा। यहाँ आप देख रहे हैं, ठीक है। इसके बाद परज्यूरी का मतलब होता है शपथ भंग या शपथ पर मिथ्या साक्ष्य देना, मिथ्या प्रमाण देना जिसका कि कोई आधार नहीं। पर्क्स का मतलब होता है, पर्क्स मतलब होता है अनुलब्धियाँ। यहाँ आप नीचे देखें पर्सोना नॉन ग्राटा, इसका मतलब होता है अवांछित व्यक्ति से। और पर्सन टू पर्सन कॉल यानी जो पीपी कॉल होती है उसका मतलब होता है व्यक्ति विशेष कॉल से। प्लांट क्वारंटाइन का मतलब है पादप संगरोध से और प्लास्टिक प्रोस्थेटिक्स का मतलब होता है प्लास्टिक कृत्रिमांग से, जो प्लास्टिक के कृत्रिम अंग बनते हैं विकलांगों के लिए, वो चीज़ है। जेबी परिकलित्र को कहा जाता है पॉकेट कैलकुलेटर। कितनी टफ हिंदी लिखी हुई है यहाँ, जो संगणक और परिकलित्र जैसे शब्द हैं, परिकलित्र मतलब कैलकुलेटर। अच्छा, पोस्टमार्टम एग्जामिनेशन का मतलब होता है मरणोत्तर परीक्षा, मरने के बाद जो सिर फोड़कर और पेट फाड़कर अंगों का विरसा रखा जाता है और परीक्षण किया जाता है, वो सब। अच्छा, इसके बाद पोस्ट स्क्रिप्ट का मतलब होता है पुनश्च, पुनश्च भी कहते हैं, उसी का मतलब होता है पश्चलेख। पुनश्च थोड़ा ज़्यादा टफ हो जाता है, छोटे से शब्द में बहुत सारा लंबा अर्थ छिपा है, इसको पश्चलेख कहा जाता है। पोटेंशियल रिव्यू का मतलब कार्यक्रम समीक्षा, प्राइमा फेसी का मतलब होता है प्रथम दृष्टया, और प्रो राटा कोटा का मतलब होता है यथानुपात कोटा। इसमें कई सारे फ्रेंच वर्ड हैं, ब्रिटिश के साथ साथ फ्रांसीसी शब्दों और लहजों का इस्तेमाल किया गया है, इसलिए कुछ आपके समझ से बाहर हो सकते हैं, तो उनका आपको एग्जैक्टली पता होना चाहिए। इसके बाद आप देख रहे हैं यहाँ पे प्रोरोग का मतलब होता है सत्रावसान करना, और प्रोस्क्राइब का मतलब होता है अभिनिषिद्ध करना या निषिद्ध करना भी कह सकते हैं। प्रोटोकॉल आप जानते ही हैं। अच्छा, इसके बाद पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन का मतलब होता है लोकहितवाद या जनहितवाद, और क्वाड्रुप्लिकेट का मतलब होता है चौहरा, ठीक है, यहाँ पे क्वाड से तात्पर्य है, तो चौहरा या चार प्रतियों से भी तात्पर्य होता है, किसी जैसे पत्र की चार प्रतियां हैं या किसी दस्तावेज की चार प्रतियां हैं। इसके बाद आप देखें क्वासी परमानेंसरी का मतलब होता है स्थायित्वता, और यहाँ आप देख रहे हैं क्विनक्वेनियल का मतलब होता है पंचवार्षिक। क्वाड और क्विन, क्विन मतलब पाँच, तो यहाँ पर पंचवार्षिक से तात्पर्य होता है, पंचवार्षिकी भी कहा जा सकता है। कोरम आप देख रहे हैं तो गणपूर्ति से तात्पर्य है, रैंडम मतलब अनियमित, रियल टाइम का मतलब होता है कंप्यूटर से संबंधित प्रक्रमण अवधि, ये कंप्यूटर से संबंधित है। और रिकॉग्नाइजेशन, माफ़ कीजिएगा, रिकॉग्नाइजेंस का मतलब होता है मुचलका, ठीक, ये देख रहे हैं। रेड हॉट प्रायोरिटी डिमांड का मतलब है अति अग्रता मांग, और रजिस्टर्ड का मतलब तो आप जानते ही हैं पंजीकृत पावती पत्र यानी रजिस्टर्ड एक्नॉलेजमेंट लेटर। तो यहाँ तक हमने किया है, एक क्लास और है जिसमें कि हम बचे कुचे शब्दों को देखकर इस काम को पूरा करेंगे। तब तक के लिए नमस्कार। प्रशासनिक शब्दावली की ये तीसरी और अंतिम क्लास है हमारी, तो आइए बचे कुचे शब्दों को समेट लेते हैं और जानने का प्रयास करते हैं। तो देखिए यहाँ पर कुछ शब्द और हाजिर हैं, जैसे कि एक्नॉलेजमेंट ड्यू यहाँ पता नहीं कहाँ से आ गया, ये पहले भी दे रखा था, यहाँ फिर से चिपक गया है, कोई बात नहीं। पावती दे इसका मतलब होता है, एक्नॉलेजमेंट मतलब होता है पावती, यानी प्राप्ति हो चुकी है, इसकी पुष्टि की जाती है। फिलहाल रिजेक्शन मेमो का मतलब है अस्वीकृति पत्र से, और रिजवाइंडर का मतलब होता है प्रत्युत्तर। रिमोट कंट्रोल आप जानते ही हैं, सुदूर नियंत्रण, और मतलब आप बेड पे बैठे हुए हैं, टीवी को कंट्रोल कर रहे हैं या एसी को कंट्रोल कर रहे हैं या किसी चीज़ को भी। इसके बाद रिसोर्स पर्सन का मतलब है ज्ञान स्रोत व्यक्ति, और रोलिंग प्लान आप जानते ही हैं प्रवाही योजना होता है। जनता पार्टी की सरकार आती है और कांग्रेस पार्टी के द्वारा जो बनाए हुए 5 ईयर प्लान थे उन्हें निरस्त करके वहाँ पर रोलिंग प्लान को पेश करती है, और रोलिंग प्लान के साथ सरकार भी रोल हो जाती है। इसके बाद राउंडिंग ऑफ का मतलब होता है पूर्णांकित करना, और सबैक्टियल लीव का मतलब होता है विराम अवकाश। सैंडविच कोर्स यानी मध्यवर्ती पाठ्यक्रम। स्क्रीनिंग कमेटी का मतलब होता है छानबीन की समिति, और सर्च वारंट का मतलब तलाशी अधिपत्र जो कि पुलिस लेकर आती। इसके बाद यहाँ नीचे आप देख रहे हैं यहाँ तक देखा था। सीजन टिकट का मतलब है त्रैमासिक टिकट और सेलेक्ट कमेटी का मतलब होता है प्रवर समिति। सेवरेंस ऑफ रिलेशन का मतलब होता है, सेवरेंस ऑफ रिलेशन का मतलब होता है संबंध विच्छेद से। और शॉपिंग यहाँ शॉपिंग आर्केड लिखा हुआ है तो इसका मतलब होता है विपणन आर्केड से, आर्केड कहा जाता है, यहाँ आर्केड लिखा हुआ है, दोनों प्रोनाउंसिएशन आप कर सकते हैं, शॉपिंग आर्केड, ठीक है। इसके बाद साइन क्वा नॉन का मतलब होता है अनिवार्य शर्त और सिंकिंग फंड का मतलब है निक्षेप निधि। स्केल्टन लेटर का मतलब होता है रिक्तिक पत्र और स्केल्टन स्टाफ का मतलब होता है बहुत कम स्टाफ। अत्यल्प का मतलब, अत्यल्प का तात्पर्य क्या होता है, बहुत थोड़ा सा। स्लीपिंग पार्टनर यानी निष्क्रिय भागीदार, ठीक है, स्लीपिंग पार्टनर यानी सोता हुआ आपका भागीदार। तो ये क्या, स्लीपिंग का मतलब वो सोता नहीं है, मतलब वो निष्क्रिय रहता है। बाकी स्नैप स्ट्राइक का मतलब है अकस्मात हड़ताल से और सोजन का मतलब होता है अवस्थान या विराम से। अब यहाँ आ जाइए, स्पेशल पावर ऑफ अटॉर्नी का मतलब है मुख्तारनामा खास से। स्पाइरल बाइंडिंग आप कॉपी लेते हैं ना, स्पाइरल बाइंडिंग वाली, मतलब सर्पिल जिल्द उस पर लगी रहती है, छल्लेदार उसका पीछे से जिल्द साजी किया रहता है, उसमें मोड़ने तोड़ने में सुविधा होती है। स्टैंडिंग कमेटी का मतलब है स्थायी समिति से और स्टेटस क्वो का मतलब होता है यथापूर्व स्थिति से। STD अभी ISD का पीछे देखा था, STD का मतलब होता है subscriber trunk dialling, subscriber trunk dialling STD इसको कहा जाता है। स्टीयरिंग कमेटी का मतलब है विषय निर्वाचन समिति से। स्टीयरिंग कमेटी का तात्पर्य क्या होता है, विषय निर्वाचन समिति। स्टॉप गैप अरेंजमेंट मतलब काम चलाऊं और स्ट्रीमलाइन का मतलब है सुप्रवाही बनाना। सीओ का मतलब होता है मुकदमा चलाना। सुपरमेसी का यहाँ आप देख रहे हैं ये वर्ड एक्चुअली है सुपर न्यूमरेरी, ठीक है। तो सुपर न्यूमरेरी का मतलब होता है अधिसंख्य यानी बहुत ज़्यादा संख्या में। सरनेम का मतलब कुल नाम से है और सर्विलांस का मतलब होता है निगरानी। स्वेटेड लेबर का मतलब है शोषित श्रमिक जिसका शोषण किया गया हो। टेक होम बे का मतलब है निबल वेतन से, निवल वेतन से असल में। यहाँ नीचे देख रहे हैं आप, टेम्परिंग का मतलब होता है हेर फेर करना या गड़बड़ करना। टैक्स अवॉइडेंस यानी टैक्स लूप होल इसको कहा जाता है, इसका मतलब है कर परिहार। टैक्स इवेशन का मतलब होता है कर वंचन या कर को छिपाना। टेनेंट का मतलब नियम और टर्मिनल बेनिफिट का मतलब होता है सेवांत हित लाभ। टर्मिनल चार्जेस मतलब चुंगी से तात्पर्य होता है और टर्मिनस का मतलब होता है टर्मिनस, <laughs> ठीक है। कुछ शब्द ऐसे होते हैं जो कि यथारूप इस्तेमाल होते हैं। बाकी टीयर का मतलब होता है स्तर और टाइम बैड का मतलब होता है कालातीत। टाइम रिकॉर्डिंग मशीन का मतलब समय लेखी मशीन जो समय को रिकॉर्ड करती हो। ट्रीटी ऑफ एक्सट्रेडिशन, यहाँ देख रहे हैं आप, एक्सट्रेडिशन का मतलब होता है प्रत्यर्पण संधि, ठीक है, ये प्रत्यर्पण संधि से तात्पर्य होता है। यहाँ आप देख रहे हैं ट्रेसपास, इसका मतलब है अतिचार करना और ट्रायल एंड एरर मेथड का मतलब होता है प्रयत्न त्रुटि विधि। ट्यूटर मतलब अनुशिक्षक होता है।
ठीक है। इसके बाद यहाँ आप देख रहे हैं अल्टेरियर मोटिव का मतलब है गुप्त अभिप्राय से या गूढ़ अभिप्राय से, और अल्टीमेट कोसाइनी का मतलब होता है अंतिम प्रेषिति या अंतिम माल से। यहाँ आप देखें मतलब अंतिम माल पाने वाले से, जो कि अंतिम प्रेषिति होता है। अंतिम प्रेषिति का मतलब जो अंतिम व्यक्ति है प्राप्त करने वाला। इसके बाद अल्टीमो का मतलब है गतमास का, और अल्ट्रावायर्स का मतलब होता है, यहाँ देखें, शक्ति बाह्य या अधिकारातीत, अधिकार से बाहर का। अनकोरोबरेटेड का मतलब होता है असंपुष्ट या अपुष्ट, और यहाँ पर आप देखें अनकन्वर्टेड डिमांड का मतलब है अपूरित मांग। अंडरफेस्ड का मतलब है अविरूपित, और अंडर सर्टिफिकेट ऑफ पोस्टिंग का मतलब है डाक प्रमाणित। अंडर सर्टिफिकेट ऑफ पोस्टिंग मतलब डाक से प्रमाणित। अंडर हैंड यानी प्रच्छत्र, ये आप देखें। और अंडर साइंड का मतलब होता है अधोहस्ताक्षरी। अंडरस्टैंडिंग मतलब समझौता या समझदारी। अंडरटेकिंग मतलब होता है उपक्रम, और अंडर ट्रायल का मतलब होता है परखाधीन या अभियोगाधीन, जिस पर कि अभियोग चल रहा हो या परखा जा रहा हो। अंडर यहाँ आप देख, अनअर्थ का मतलब होता है पता लगाना या खोज निकालना, और अनफॉरसीन का मतलब होता है अदृश्य या अदृष्ट कहा जा सकता है, जिसे देखा न गया हो या अनपेक्षित, जिसे कि जिसकी अपेक्षा न की गई हो। यूनिकैमरल मतलब एक सदनीय, बाई कैमरल मतलब द्विसदनीय, जो विधायिका और विधान परिषद का आप देखते हैं। अप टू डेट का मतलब अद्यतन, और वैकेशन जज का मतलब है प्रावकाश न्यायाधीश। वैक्यूम मतलब निर्वात होता ही है। वेल्डेक्टरी एड्रेस का मतलब होता है समापन भाषण, और वेंचर का मतलब होता है उद्यम, और वेंचर साहस को भी कहा जाता है। इसके बाद वर्बेटिम यहाँ देख रहे हैं आप, इसका मतलब होता है शब्दशः, शब्द के अनुसार। वर्नाकुलर यानी स्थानिक भाषा या जनभाषा, वर्नाकुलर प्रेस एक्ट, जो स्थानीय भाषा के समाचार पत्र पत्रिका थे उन पर यह प्रेस एक्ट चलता है, मतलब इसका डंडा चलता है। वेट मतलब पुनरीक्षण करना, और वेटिंग मतलब होता है पुनरीक्षण। वाया मतलब बरास्ता, के रास्ते से, ऐसा मतलब है। वाया मीडिया मतलब मध्य मार्ग, और वाइस वर्सा का मतलब होता है विपरीत, इसका उल्टा। वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग का मतलब तो आप जानते ही हैं, मतलब दृश्य दूर संलाप। कितनी अच्छी हिंदी है, है ना, इससे अच्छा तो वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग ही है, लेकिन आपको हिंदी पता होनी चाहिए। वीज़ा मतलब प्रवेश पत्र होता है। इसका मतलब ये नहीं है कि आप जो एग्ज़ाम हॉल में जाने के लिए आपको प्रवेश पत्र मिलेगा उसे वीज़ा कहेंगे, ये दूर देशों के लिए प्रवेश पत्र होता है। आगे चलते हैं, यहाँ पे विज का मतलब होता है के सामने या किस के तुलना में। वाकी टाकी सेट का मतलब है चल वार्ता सेट, ठीक, रिसीवर बड़ा सा होता है बिना तार का। वॉक इन इंटरव्यू मतलब प्रवेश साक्षात्कार, तत्काल साक्षात्कार। वॉच डॉग का मतलब होता है हित प्रहरी या निगरानी करने वाला। वाटर प्रूफ यानी जलसह, ये तो आप जानते ही हैं। वे बिल का मतलब होता है मार्ग प्रत्यय या यात्रा विवरणी। वियर एंड टीयर का मतलब है टूट फूट, और वीडिंग का मतलब होता है छटाई करना। वीड आउट मतलब होता है छांट कर बाहर कर देना।
वीड मतलब होता है घास फूस जो कि पौधों को नुकसान पहुंचाती हैं। यहाँ पर जो फालतू सामान ट्रैश होता है उसको हटाने से तात्पर्य होता है। वेट ब्रिज का मतलब होता है धर्म कांटा। और यहाँ देखें फिर वेट लीज का मतलब होता है सकार्मिक पट्टा। यहाँ देख रहे हैं विज किट का मतलब होता है युवा सुव्यवसायी, ऐसा व्यवसायी जो कि युवावस्था में ही उच्च शिखर प्राप्त किया हो। और वाइल्ड कैट का मतलब, वाइल्ड कैट स्ट्राइक का मतलब होता है अनधिकृत हड़ताल या अनायास जो हड़ताल पे लोग बैठ जाते हैं जो कि सजा के पात्र हो जाते हैं, तो उसके लिए शब्द इस्तेमाल होता है। विंडो एनवेलप का मतलब है पतादर्शी लिफाफा जिसमें कि पता दिखाई दे रहा हो। और वर्कमैन का मतलब होता है कर्मकार या कामगार। तो यहाँ तक तो हमने एक टेबल के फॉर्मेट में देखा। अब यहाँ थोड़ी बड़ी सी टेबल है जिसमें कि दो अलग अलग मतलब चार कॉलम बने हुए हैं जिसमें कि अर्थ और शब्द दिए हुए हैं। तो देख लेते हैं। जैसे कि आप देखें यहाँ पर एबडक्शन का मतलब होता है अपहरण या अगवा करना, एबनॉर्मल का मतलब है अस्वाभाविक, एबोलिशन का मतलब होता है उन्मूलन या उत्सादन, एब्यूज़ का मतलब होता है दुर्व्यवहार या दुरुपयोग, एकोमोडेट का मतलब होता है समायोजित करना, ठहराना या स्थान देना या सामंजस्य बैठाने से भी तात्पर्य हो सकता है। इसके बाद आप देख रहे हैं एक्यूर लिखा हुआ है, तो एक्यूर का मतलब होता है प्राप्त होना है, संचित होना है, जमा होना या फिर प्रादुर्भूत होना जिसका कि प्रादुर्भाव हुआ हो। एक्विस्टेशन का मतलब होता है अधिग्रहण या अर्जन, एक्ट मतलब अधिनियम, एक्शन मतलब कार्रवाई या क्रिया या कार्य, एडिशनल का मतलब अतिरिक्त या पदनाम में अपर जो होता है उसको कहते हैं, एडिक्वेट का मतलब पर्याप्त। बहुत सारे ऐसे शब्द हैं जिन्हें कि आपने देखा है, जरा सा इसे बड़ा कर लीजिए। हाँ, एडिक्वेट मतलब पर्याप्त। एदर टू का मतलब होता है कायम रहना, यहाँ देख रहे हैं आप, या दृढ़ रहना या जमे रहना या पालन करना। एडजर्न का मतलब होता है स्थगित करना। एडमिनिस्टर का मतलब तो आप जानते ही हैं। अच्छा, शपथ इत्यादि में जो शपथ दिलाने से तात्पर्य है वो भी इसमें जोड़ा जा सकता है, मतलब प्रबंधन करना, व्यवस्था करना, ये सब तात्पर्य है। एडमिनिस्ट्रेशन का मतलब प्रशासन, अफेयर्स का मतलब काम या मामले, एफिडेविट का मतलब शपथ पत्र, और एफिलिटेटेड का मतलब होता है संबद्ध। ठीक है, यहाँ ये वाला आप देख रहे हैं, इधर वाले कॉलम को हम बाद में देखेंगे, थोड़ा सा इसे ऊपर कर लेते हैं। अब देखिए, अफोर्डेबल का मतलब होता है किफ़ायती, सस्ता या फिर जो धारण करने योग्य हो, वहन करने योग्य हो। अलार्मिंग सिचुएशन यानी चिंताजनक स्थिति या खतरे की स्थिति। एलियास का मतलब होता है उपनाम या उर्फ, और एलिबी का मतलब होता है अन्यत्र होने का साक्ष्य। एलिगेशन मतलब आरोप या अभिकथन कहा जा सकता है। एलोकेशन मतलब नियतन या फिर आवंटन, और अलॉटमेंट का मतलब होता है आवंटन। अलाउंस का मतलब होता है भत्ता या छूट, और ऑक्सिलरी का मतलब होता है सहायक। बैकलॉग मतलब पिछला बकाया, और बैकअप का मतलब होता है आपात आपूर्ति या आपात सहायता। बेल का मतलब होता है जमानत, कहते हैं ना बेल पर छूट कर आए हैं। बैलेंस शीट मतलब तुलन पत्र होता है, और बैलेट मतलब मतपत्र होता है। बैन मतलब निषेध होता है, बैच मतलब टोली होता है, बायस मतलब पक्षपाती सोच होती है। ब्यूरोक्रेसी का आप जानते ही हैं। कैडर अभी पीछे देखा था। कैलकुलेशन यानी परिकलन होता है, कैंपस यानी परिसर होता है, कैंडिडेट यानी प्रत्याशी, ये सब कॉमन है। कैरियर यानी वृत्ति, ठीक है, वृत्ति यानी रोजगार। बाकी कास्टिंग वोट का मतलब होता है निर्णायक मत से। और यहाँ देखें कैजुअल, यहाँ नीचे देख रहे हैं, यहाँ तक देखा था ना।
कैजुअल्टी का मतलब होता है आकस्मिकी, और कैटलॉग का मतलब प्रसूची, सेल का अभी देखा था पीछे, सेरेमनी मतलब होता है समारोह, सेस मतलब उपकर, चैनल मतलब सारणी, ठीक है, सरणी नहीं होता है, सारणी होता है। चाओस मतलब होता है गड़बड़ी, चैरिटी मतलब होता है खैरात, चार्ट मतलब सचित्र, चार्टर मतलब घोषणा पत्र, चेस्ट मतलब यहाँ पे छाती नहीं बल्कि तिजोरी होता है, और कोरस मतलब होता है वृंदगान, जो कि माफ़ कीजिएगा, जो कि झुंड में गाया जाता है। और सिटेशन का मतलब होता है उद्धरण से। अच्छा, यहाँ पे साइफर दिया हुआ है तो इसका मतलब शून्य से होता है। ये कॉमन स्पेलिंग थी, ज़्यादा इसमें कुछ कठिन नहीं था। इधर वाले कॉलम में कुछ ऐसी बड़ी स्पेलिंग नहीं थी जिसे कि फंसने योग्य माना जाए। अब इधर वाले को देख लेते हैं तो एमेनिटी मतलब होता है, यहाँ देखिएगा, एमेनिटी मतलब सुविधा या सुख सुविधा, अमाउंट मतलब होता है राशि, रकम, मात्रा या फिर मिश्र धन को भी अमाउंट कहते हैं। अब ये कैसा अमाउंट है उस पर डिपेंड करता है। एनेक्सर का मतलब होता है संलग्नक, अनाउंसमेंट मतलब आप जानते ही हैं, इसको ऐलान या आख्यापन भी कहा जाता है, याद रखिएगा। एनॉमली का मतलब होता है विसंगति, विषमता या असंगति। और एंटीसीडेंट का मतलब क्या होता है, पूर्वाचरण या पूर्ववृत्त। एपेक्स मतलब आप जानते ही हैं, शिखर होता है, चोटी होता है, जो आप कह लीजिए। एपोलॉजी मतलब क्षमा याचना, अपेंडिक्स मतलब नियुक्ति या मुलाकात का समय, और अप्राइजल मतलब होता है मूल्यांकन या मूल्य निरूपण या आंकना, किसी चीज़ का मूल्य आंकना। अच्छा, अप्रोच मतलब दृष्टिकोण होता ही है, और आर्बिट्रेशन का मतलब होता है विवाचन। आर्ग्यूमेंट मतलब तर्क या बहस, अरेंजमेंट मतलब व्यवस्था, एरियर मतलब होता है बकाया, और आर्टिकल मतलब अनुच्छेद होता ही है। नीचे एसेंट मतलब होता है स्वीकृति देना, ठीक है, और असेसमेंट मतलब मूल्य निर्धारण करना। अच्छा, एसेंट मतलब सहमत होना भी हो सकता है, अब ये कैसा शब्द दिया है उस पर डिपेंड करता है। बाकी एज्यूम्पशन का मतलब होता है कल्पना करना, पूर्व धारणा प्रस्तुत करना, जो कि पहले से किसी चीज़ के ऊपर अपनी कल्पना विकसित कर लिया। बाकी अटैचमेंट मतलब संलग्नक होता है, कुर्की को भी कहा जाता है। अटेस्ट मतलब होता है सत्यापित करना, सेल्फ अटेस्टेड फोटो लगाने के लिए अक्सर डॉक्यूमेंट में कहा जाता है। अकॉशन का मतलब होता है नीलामी करना, और यहाँ देख रहे हैं आप ऑस्टेरिटी मीजर का मतलब होता है मितव्ययिता उपाय या किफ़ायत के उपाय। इसके बाद ऑथेंटिकेट का मतलब होता है प्रामाणिक ठहराना, अथॉरिटी मतलब प्राधिकारी, ऑटोनोमस मतलब स्वायत्त, बायोडाटा आप जानते ही हैं जीवन वृत्त, ब्लैकमेल का मतलब होता है भय दोहन, किसी को डरा धमका के उसका फायदा उठाना, इसका मतलब ये होता है, दोहन मतलब शोषण करना। अच्छा, ब्लैक यहाँ आप देख रहे हैं, ब्लॉकेट का मतलब होता है नाकाबंदी, और ब्लूप्रिंट मतलब रूपरेखा, बॉटल नेक का मतलब होता है गत्यवरोध, बॉटल नेक आप देख रहे हैं, बाइकॉट मतलब बहिष्कार, ब्रेच मतलब होता है विच्छेद, और ब्राइब मतलब होता है घूस लेना, रिश्वत, उसी को उत्कोच भी कहा जाता है। ब्रीफ मतलब संक्षिप्त होता है, संक्षिप्त जानकारी से तात्पर्य होता है। और आप आगे चलें, हाँ, कंपलसरी मतलब होता है अनिवार्य, कंसेशन मतलब होता है रियायत, कॉन्सिलेशन मतलब होता है सुलह, और कंडोन मतलब होता है माफ़ करना, कंडक्ट मतलब आचरण, और कॉन्फ्रेंस मतलब सम्मेलन। ज़्यादातर स्पेलिंग वही वाली है, पीछे वाली कुछ ज़्यादा नया नहीं है, जो नया लगेगा उसको आप नोट कर सकते हैं। कन्फेशन मतलब अपराध स्वीकारना, जुर्म इकबाल, और कन्फ्लिक्ट मतलब होता है विरोधाभास, कन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट मतलब होता है हित का संघर्ष, हितों का संघर्ष। अच्छा, इसके बाद कॉन्सिक्यूटिव का मतलब होता है निरंतर, क्रमिक या लगातार। अब जो चुनना चाहें आप चुन सकते हैं जैसा वहाँ दिया हो। कंसेंसस का मतलब होता है मतैक्य और कॉन्सोलिडेशन का मतलब होता है एकीकरण। कॉन्स्पिरेसी का मतलब होता है षड्यंत्र और कॉन्स्टिट्यूएंसी का मतलब होता है निर्वाचन क्षेत्र। इसके बाद अब नीचे आ जाइए तो कॉन्स्टिट्यूट का मतलब होता है अर्थ लगाना, अनुमान लगाना और कंसल्टेशन का मतलब होता है परामर्श, डॉक्टर से या वकील से कंसल्टेशन किया जाता है। इसके बाद कैसमेबल, यहाँ आप देख रहे हैं, माफ़ कीजिएगा, यहाँ तक हमने देखा था। कॉन्ज्यूमेबल का मतलब होता है उपभोज्य वस्तु या उपभोग करने योग्य जो वस्तु होती है उसको कहा जाता है। कॉन्टिजेंसी का मतलब होता है आकस्मिक व्यय और कंट्रास्ट का मतलब होता है संविदा। कोऑपरेटिव का मतलब है सहकारी और कॉपी मतलब प्रतिलिपि होता ही है। आगे चलते हैं तो यहाँ देखें फिर से कॉलम स्टार्ट हो गया, थोड़ा बड़ा कर लिया गया। अब इस साइड वाला पहले देख लेते हैं। तो सिविलियन मतलब है असैन्य नागरिक, मतलब जो सैनिक नहीं है ऐसे नागरिक। इसके बाद यहाँ पे आप देखें तो क्लेमेंट का मतलब होता है दावेदार, क्लैरिकल मतलब होता है लिपिक संबंधी या क्लर्क संबंधी, मतलब लेखन संबंधी। क्लोजर मतलब समापन तिथि, कोड मतलब संहिता और यहाँ आप देख रहे हैं कॉग्निजेंस का मतलब होता है संज्ञान, कलेक्ट्रेट का मतलब होता है समाहरणालय, ठीक है, ये आप ध्यान दीजिएगा। कमेंट मतलब टिप्पणी, कमोडिटी टीका टिप्पणी और कमोडिटी मतलब वस्तु। कम्युनिक का मतलब होता है विज्ञप्ति और नीचे आ जाइए, इस कॉलम को पूरा कर लेते हैं। कॉम्प्लीटेशन का मतलब होता है संकलन, यहाँ आप देख रहे हैं। कंपल्सन का मतलब होता है बाध्यता, विवशता या अनिवार्यता। करंट मतलब वर्तमान, डेडलाइन मतलब समय सीमा, डील मतलब सौदा और डियरनेस अलाउंस का मतलब होता है महंगाई भत्ता। डिबार का मतलब रोकना या विवर्जित करना, या उसी को मतलब विवर्जित करना, ये विधि क्षेत्र में इस्तेमाल होता है, मतलब ये जुडिशियरी में इस्तेमाल होने वाला शब्द है, फिलहाल याद होना चाहिए। डिकोड का आपने देखा ही था पीछे, कूटवाचन होता है। डीड मतलब होता है विलेख और डिफेल्केशन का मतलब होता है गबन। डिफेमेशन का मतलब होता है मानहानि। अभी डी लगा देंगे तो वो प्रीफिक्स जो है वो सभी के अर्थ को उलट देगा। डिफॉल्ट का मतलब होता है व्यतिक्रम और डिफे का मतलब होता है अवज्ञा करना। डिग्रेड मतलब दर्जा घटाना और डिलेशन का मतलब होता है लोप, गायब कर देना। डिलिमिटेशन मतलब परिसीमन, डिलीवर मतलब वितरित करना, देना, सौंप देना। डिमोट मतलब पदावनत करना, डिमोशन प्रमोशन से उल्टा होता है वही चीज़। डिमोशन आप देख ही रहे हैं, पदावनति। डिनोमिनेशन यानी मूल्य वर्ग और डिप्लॉयमेंट का मतलब है तैनाती, परिनियोजन और डेपुटेशन का मतलब होता है प्रतिनियुक्ति। डीरिलेकेशन का मतलब होता है लापरवाही या अवहेलना, दोनों से तात्पर्य होता है। डिजाइन मतलब अभिकल्पना, डिजाइनेट मतलब होता है नामोदिष्ट, ठीक है। साथ में डिस्पैच का मतलब प्रेषण होता है। यहाँ देखिएगा ईयर मार्क, ईयर मार्क का मतलब होता है चिन्हित करना। इम्पैनल्ड ऑफिसर का मतलब होता है सूचीबद्ध अधिकारी या नामिकागत अधिकारी। एम्प्लॉयमेंट का आप जानते ही हैं। एम्पावर का मतलब सशक्त बनाना। इनैक्ट मतलब होता है अधिनियम बनाना या अधिनियमित करना। इंक्रोचमेंट का मतलब होता है अतिक्रमण और इंडाउनमेंट का मतलब होता है अक्षय निधि।
इंगेज का मतलब है काम लगाना या नियुक्त करना और इन्हेंसमेंट का मतलब है वृद्धि या बढ़ोतरी। इनलिस्ट का मतलब होता है सूचीबद्ध करना। इंटरप्राइज को आप देख रहे हैं, इसका मतलब उद्यम होता है। इंटाइटल मतलब हकदार होना या हकदार बनाना। एंट्रस्ट का मतलब होता है सौंपना। एरेटा का मतलब होता है शुद्धिपत्र और एस्कॉर्ट का मतलब होता है अनुरक्षक। फैब्रिकेशन का मतलब होता है गढ़ा होना या संविरचन। जो अच्छे शब्द हैं उन्हें आप देख सकते हैं। फेस वैल्यू मतलब अंकित मूल्य, फैक्ट मतलब तथ्य, फैकल्टी मतलब होता है संकाय और फेयर मतलब निष्पक्ष। फेयरनेस मतलब निष्पक्षता या औचित्य से तात्पर्य होता है जो उचित हो, और फेक मतलब फर्जी होता ही है और फॉल्टी मतलब खराब होता है। अब इधर वाले कॉलम को देख लीजिए, यहाँ से आ जाइए एकदम शुरुआत से, यहाँ से हमने देखा था पिछला वाला, तो अभी दाहिनी तरफ वाला बचा हुआ है। कॉरिगेंडम का मतलब होता है शुद्धि पत्र या भूल सुधार के लिए जो पत्र जारी किया जाता है, मतलब लिखित प्रस्ताव जारी किया जाता है उसको कहा जाता है, मौखिक नहीं लिखित। इसके बाद कॉस्ट का मतलब लागत है और यहाँ आप देख रहे हैं काउंसिल का मतलब होता है, काउंसिल का मतलब होता है परामर्श और काउंटर फॉयल का मतलब है प्रतिपर्ण, काउंटर पार्ट का मतलब प्रतिस्थानी और यहाँ आप देख रहे हैं कॉर्टसी का मतलब होता है सौजन्य, क्रेडेंशियल का मतलब है प्रत्यय पत्र, क्रेडिटर मतलब ऋणदाता या लेनदार, क्राइसिस मतलब संकट और यहाँ आप देख रहे हैं क्राइटेरियन का मतलब होता है मानदंड और क्रूड मतलब अपरिष्कृत, जिसे कि ऐसे हम आम बोलचाल की भाषा में कच्चा कहते हैं, कच्चा तेल, क्रूड ऑयल। क्यूमुलेटिव का मतलब है संचयी और यहाँ आप देख रहे हैं डिस्पैचर का मतलब होता है प्रेषक। पीछे हमने प्रेषिती की स्पेलिंग देखी थी, अब यहाँ पर ये प्रेषक है यानी भेजने वाला। इसके बाद आप देखें डेस्टिनेशन मतलब गंतव्य और यहाँ आप देख रहे हैं डेटरेंस का मतलब होता है निवारण, डेविएशन मतलब विचलन, डायलॉग मतलब संवाद, डायरी का मतलब होता है दैनंदिनी या उसी को रोजनामचा कहा जाता है, डायलेमा मतलब दुविधा और यहाँ डिस्क्रेडिट लिखा हुआ है, इसका मतलब होता है बदनामी। और यहाँ नीचे देखिएगा डिस्क्रिपेंसी का मतलब होता है विसंगति और डिस्क्रेशनरी पावर का मतलब है विवेकाधिकार, डिसऑर्डर यानी अव्यवस्था, डिस्पोजल यानी निवर्तन, डिस्क्वालिफिकेशन यानी अयोग्यता या निरर्हता, डिसेंट मतलब विसम्मति, ठीक है, डिसेंट मतलब विसम्मति, डॉक्यूमेंटेशन का मतलब होता है प्रलेखीकरण, डाउन पेमेंट मतलब तत्काल भुगतान, ड्राफ्ट का मतलब है प्रारूप, ड्रॉई का मतलब है अदा करता जो कि चुकाए, चुकाने वाला, ठीक है, ड्रिल का मतलब अभ्यास होता है, ड्यू डेट आप देख ही चुके हैं पीछे, ड्यूज का मतलब होता है देय राशि, ड्यूटी मतलब काम और मतलब कर्तव्य से तात्पर्य है, डायनेमिक मतलब गत्यात्मक जो गति की अवस्था में है, एस्टिमेट मतलब प्राकलन अनुमान लगाया हुआ, एवोकेशन का मतलब होता है निकासी और इवेशन का मतलब होता है चोरी करना, छिपाना। ये कर के संबंध में आमतौर पर इस्तेमाल किया जाने वाला शब्द है, जब कर की चोरी होती है तो ये शब्द यूज़ किया जाता है। एविक्शन मतलब बेदखली होता है, यहाँ देख रहे हैं आप। इसके बाद एविडेंस का आप जानते ही हैं साक्ष्य होता है। एक्सक्लूसिव का मतलब होता है विशिष्ट, एकमात्र या अनन्य, जिसके जैसा कोई दूसरा ना हो। एग्जीक्यूटिव का मतलब होता है कार्यपालक। एग्जेम्प्ट का मतलब होता है छूट देना या छूट प्राप्त किया हुआ। एक्सपेंडिचर मतलब व्यय या खर्च। एक्सप्लिसिट का मतलब होता है साफ या स्पष्ट।
एक्सटेंसिव का मतलब होता है व्यापक या विस्तृत, और एग्जॉर्शन का मतलब होता है धन ऐंठना। एक्स्ट्राऑर्डिनरी का मतलब असाधारण, एक्स्ट्रा वैगेंट का मतलब होता है फिजूल खर्च या अपव्ययी, एक्सट्रीमिस्ट का मतलब होता है चरमपंथी, अब उसको अतिवादी, उग्रवादी कुछ भी कहा जा सकता है। फ्लाई लीफ आपने पीछे देखा ही था, कोरा पन्ना उसको कहते हैं, और फोकस का मतलब केंद्रित करना वही होता है। फॉलो मतलब अनुसरण करना। कुछ शब्दों के अर्थ वही हैं जो कि हम कॉमन ऐसे ज़िंदगी में इस्तेमाल करते हैं। फुल प्रूफ का मतलब विश्वसनीय और आसान। फुटनोट का मतलब होता है पाद टिप्पणी जो कि नीचे लिखी जाती, मतलब कोई मूल लेख लिखने के बाद उसके नीचे एक छोटा सा फुटनोट होता है। फॉरबिट का मतलब होता है निषेध करना, और फॉरफिट का मतलब होता है जुर्माना या जो नगद जुर्माना होता है, अर्थदंड मतलब पैसे वाला जुर्माना। इसके बाद यहाँ पे फॉरफिचर का मतलब होता है जब्ती, और फॉरगेरी का मतलब होता है जालसाजी। अब आगे चलते हैं, इधर आ जाइए। यहाँ देखिए जो शब्द है वो है फेवरेटिज्म, इसका मतलब है पक्षपात करना। फेडरेशन मतलब महासंघ या परिसंघ। फीडबैक यानी प्रतिपुष्टि। फेलोशिप का मतलब अध्येता वृत्ति होता है। फर्टिलिटी रेट का मतलब प्रजनन दर है। फिशियस का मतलब होता है बनावटी, कल्पित या संदेहास्पद, जिसे कि फर्जी भी कहा जा सकता है। इसके बाद फेडल्टी का मतलब होता है निष्ठा। फाइन यानी जुर्माना। फायर अर्थात फायर का मतलब यहाँ आग से नहीं है, नौकरी से निकालने से। हायर मतलब नौकरी पर रखना। फर्म मतलब होता है व्यवसायिक प्रतिष्ठान, और फिजिकल मतलब राजकोषीय। फिक्स मतलब नियम करना या नियत करना। फ्लैग ऑफ का मतलब होता है रवाना करना, झंडी दिखा के कहा जाता है ना, हरी झंडी दिखा दी तो वही बात। फ्लैट का मतलब है यहाँ देखें स्पष्ट या साफ। फ्लाइंग स्क्वाड का मतलब उड़न दस्ता। गैजेट का मतलब होता है उपकरण। गेन मतलब अभिलाभ। गैंग मतलब गिरोह। गैरिसन का मतलब होता है सैन्य टुकड़ी। गैजेट मतलब राजपत्र, और जीनियस का मतलब होता है प्रतिभाशाली। हैबिटल यहाँ देख रहे हैं, हैबिटल का मतलब होता है पर्यावास, और हेरार्की का मतलब होता है पदानुक्रम। हॉनरेरी का मतलब है मानद, और इलिसिट का मतलब होता है अवैध। इलस्ट्रेशन का मतलब क्या होता है? तो इलस्ट्रेशन का मतलब है कि सचित्र, ऐसी प्रस्तुति या ऐसा विवरण जिसमें कि चित्र भी ढेर सारे हों और उदाहरण भी ढेर सारे हों। इसके बाद आप देखें इमिग्रेंट का मतलब होता है अप्रवासी, इम्यूनिटी मतलब प्रतिरक्षा, इम्पीचमेंट का मतलब महाभियोग, और इम्प्लिसिट का मतलब होता है निहित या अंतर्निहित। इम्पोज अर्थात लगाना या अधिरोपित करना, इम्पोस्ट मतलब चुंगी या महसूल, और इनॉग्रेशन का मतलब होता है, इनॉग्रेशन का मतलब होता है उद्घाटन। इंसेंटिव का मतलब होता है प्रोत्साहन, इंक्लूजन का मतलब होता है समावेश, और इनवायस का मतलब होता है बीजक। ठीक, कहते हैं ना इसका इनवायस डाउनलोड कर लीजिए। जेनिटर का मतलब होता है द्वारपाल या चौकीदार या द्वार रक्षक से, और यहाँ देख रहे हैं आप जॉर्गन का मतलब होता है वृत्ति भाषा से। कंगारू कोर्ट मतलब जन अदालत, ये देख रहे हैं। लैडर मतलब सोपान या सीढ़ी कहा जाता है। लेवेटरी मतलब शौचालय। इसके बाद लॉ सूट मतलब होता है मुकदमा या वाद। ले ऑफ मतलब होता है यहाँ देख रहे हैं आप, ले ऑफ मतलब होता है काम बंदी, लीज होल्डर का मतलब है पट्टाधारी या पट्टेदार, जो कि लीज पर किसी सामान को लिया हुआ है, वो ज़मीन भी हो सकती है, कुछ और भी हो सकता है। इसके बाद लीगल टेंडर मतलब होता है विधिमान्य मुद्रा, लेटर हेड का मतलब होता है सरनामा या पत्र शीर्ष, लाइसेंस मतलब अनुज्ञप्ति, मेजॉरिटी मतलब बहुमत। और यहाँ पर आप देख रहे हैं मेल एडमिनिस्ट्रेशन, जिसका कि आरोप लगाकर लॉर्ड डलहौजी ने अवध को अपने अंग्रेजी राज्य में विलय किया था, कुशासन का आरोप लगाया था, ठीक, जहाँ का प्रशासन असफल हो गया है। यहाँ देखें, मेल एफाइड का मतलब होता है दुर्भावनापूर्ण और मैंडेट का मतलब होता है जनादेश, मैंडेटरी मतलब अनिवार्य, मैनिफेस्टो मतलब घोषणा पत्र, मैनुअल मतलब नियमावली, ये सब हमने पीछे देखा था। मैच्योरिटी मतलब परिपक्वता, मीजर मतलब आकलन, मीजर्स मतलब उपाय, मेमोरेंडम मतलब होता है ज्ञापन और मर्जर मतलब होता है विलय या विलयन। अब आइए कॉलम के दूसरे हिस्से की तरफ चलते हैं, यहाँ पर आ जाइए। तो यहाँ पर अभी एफ ही चल रहा है, फॉर्मल लिखा हुआ है, फॉर्मल का आप जानते हैं औपचारिक होता है, फॉर्मेट मतलब होता है प्रारूप या संरूप, फॉर्मर मतलब पूर्ववर्ती, फार्मूला मतलब सूत्र या फार्मूला, फार्मुलेट मतलब बनाना या रूप देना, फोरम मतलब होता है मंच, फ्रेमवर्क यानी रूपरेखा या ढांचा, फ्री होल्ड का मतलब होता है पूर्ण स्वामित्व। यहाँ देख रहे हैं आप, फ्रेज का मतलब होता है माल ढुलाई, फ्रीक्वेंसी मतलब आवृत्ति, फ्रीक्वेंट मतलब नियमित, फंड मतलब निधि और फंडामेंटल मतलब जो बेसिक एलिमेंट है, मूलभूत तत्व है। फ्यूनरल का मतलब होता है अंत्येष्टि, गैंट्री का मतलब होता है कुलीन वर्ग से, और जेन्युइन का मतलब होता है प्रामाणिक, गुडविल का मतलब सद्भावना, ग्रेस मतलब अनुग्रह या कृपा, ग्रेजुएशन का मतलब पदक्रम, गन बैटल का मतलब होता है मुठभेड़, गन फायर यानी गोलीबारी, हॉस्पिटैलिटी का मतलब आतिथ्य, होस्ट मतलब मेहमान, हाइपोथेसिस का मतलब परिकल्पना और इनकम्पेटेबल का मतलब होता है असंगत या बेमेल। अच्छा, इसके बाद आगे चलते हैं। इनकंसिस्टेंसी का मतलब है विसंगति या असंगति, यहाँ पर हमने देखा। इनक्यूबमेंट का मतलब होता है पदस्थ करना, और यहाँ नीचे देखें, इंडेंट्री का मतलब होता है भरपाई करना या क्षतिपूर्ति करना, इंडेंट का मतलब मांग पत्र और इंडक्शन का मतलब होता है शामिल होना, ठीक है। अब इनफॉर्मल का मतलब है अनौपचारिक, इन्फ्रिंजमेंट का मतलब है उल्लंघन या अतिलंघन या अतिचार भी कहा जा सकता है। इनिशियल्स का मतलब है आद्यक्षर, इंसॉल्वेंट का मतलब होता है दिवालिया, इंटर्न का मतलब प्रशिक्षु, ज्यूरी का मतलब होता है निर्णायक मंडल, जुवेनाइल मतलब किशोर होता ही है, जीबी मतलब होता है व्यंग या ताना मारना, कर्नल का मतलब होता है सार और लिगेट का मतलब होता है दूत, और लिगेसी का मतलब होता है, लिगेसी मतलब होता है वसीयतदार। लेजिबल का मतलब होता है जो पढ़ा जा सके या पढ़ने योग्य या सुस्पष्ट। इसके बाद यहाँ लेगिमेसी का देख रहे हैं आप, तो इसका मतलब होता है वैधता या औचित्यपूर्णता। लेनेंसी का मतलब होता है नरमी या उदारता, और लीज का मतलब होता है, लीजी का मतलब होता है पट्टेदार, और लेजर का मतलब होता है पट्टाकर्ता। मेथड मतलब होता है, लीज मतलब पट्टा होता है, मेथड का मतलब होता है विधि, पद्धति या प्रणाली, चाहे आप जो इस्तेमाल करें। मेथडोलॉजी का मतलब है कार्यप्रणाली, मिडिल मैन का मतलब बिचौलिया, और यहाँ मिड टर्म लिखा हुआ है तो मिड टर्म का जो प्रशासनिक अर्थ है वो मध्यावधि। माइग्रेंट मतलब प्रवासी, मॉडिफिकेशन मतलब उपांतर या आशोधन, मोरल मतलब होता है मनोबल या हौसला, और यहाँ आप देख रहे हैं मॉर्टगेज का मतलब होता है बंधक बनाना या बंधक रखना। इसके बाद मॉर्टगेज डीड का मतलब होता है बंधक विलेख, और उसी से यहाँ पे दो अलग अलग शब्द बने हुए हैं, एक तो बंधकदार है, दूसरा बंधक करता है। मतलब एक बंधकदार होता है और दूसरा बंधक करता होता है। यहाँ बंधक से क्या तात्पर्य है? किसी संपत्ति के बंधक रखने से तात्पर्य है, व्यक्ति को बंधक बनाने की बात नहीं की जा रही है, ठीक है। इसके बाद मोटो है, इसका मतलब होता है आदर्श वाक्य, और मस्टर रोल का मतलब होता है उपस्थिति नामावली या उपस्थिति रजिस्टर उसको कहा जाता है। चलिए यहाँ देख लेते हैं अगला वाला। मेरिट मतलब योग्यता होता है, नेग्लिजेंस का मतलब होता है उपेक्षा, नेगोटिएबल का मतलब होता है परक्राम्य। यहाँ देख रहे हैं नेगोटिएटर का मतलब होता है वार्ताकार, नेपोटिज्म मतलब भाई भतीजावाद, नोडल एजेंसी का मतलब होता है केंद्रिक अभिकरण, और यहाँ पे आप देख रहे हैं ऑबिटुएरी का मतलब होता है स्मृति शेष या निधन सूचक जो पुण्य स्मृति होती है उसको इस नाम से संबोधित किया जाता है। ऑब्जर्वेंस का मतलब होता है पालन, और ओम्बुड्समैन का मतलब होता है, ओम्बुड्समैन ये वर्ड है और इसका जो अपना भारतीय रूपांतरण है वो है लोकपाल। इसके बाद यहाँ देखें आप, ओमिशन का मतलब होता है लोप या चूक, ऑन प्रोबेशन का मतलब है परिवीक्षाधीन, और ओवरचार्ज मतलब अधिप्रभार, ओवरहेड इम्पेंसेस का मतलब होता है अपरिव्यय। यहाँ आप देखें पैम्फलेट का मतलब होता है पत्रक, और पैराडॉक्स मतलब विरोधाभासी या विरोधाभास। पासपोर्ट मतलब पारपत्र होता है जो कि आर पार जाने के लिए आपको चाहिए होता है, और पैट्रॉन मतलब होता है संरक्षक। पेमेंट का आप अर्थ जानते ही हैं। यहाँ पे आप देखें तो परशिएबल का मतलब होता है खराब होने वाला या विनाश के कगार पे खड़ा या विनाश के पात्र। परमिट मतलब अनुज्ञा पत्र, पर्सनल मतलब होता है वैयक्तिक, और पर्सनल मतलब होता है कार्मिक, दोनों में फ़र्क है। यहाँ जो स्पेलिंग है ना कार्मिक की, जरा देखिए PERSONNEL, कार्मिक, ठीक है। इसके बाद यहाँ देखिए पर्टिनेंट का मतलब होता है संगत या प्रासंगिक, और परसुअल का मतलब होता है अवलोकन या देखने की प्रक्रिया। पेटिशन का मतलब होता है याचिका। पायलट प्रोजेक्ट का मतलब होता है प्रायोगिक कार्यक्रम, कुछ स्थानों पर चला के ट्राई किया जाता है कि योजना ठीक तरीके से काम कर रही है या नहीं, फिर उसको व्यापक तरीके से लागू किया जाता है। पायरेसी मतलब अनधिकृत प्रयोग, और प्लेसमेंट मतलब होता है स्थानन, कहीं पर स्थान देना या कहीं पर काम लगाना, रोजगार देना। इसके बाद प्लेन, यहाँ देख रहे हैं आप, प्लेंटिफ का मतलब होता है वादी, और यहाँ देख रहे हैं आप प्लेबिसाइट का मतलब होता है जनमत संग्रह। प्रिकॉशन का मतलब होता है पूर्वोपाय, और प्रीफेस का मतलब होता है प्रस्तावना। प्रिलिमिनरी का मतलब प्रारंभिक होता ही है, और पेरोगेटिव का मतलब होता है परमाधिकार, प्राइवेसी मतलब निजता, क्वालिफिकेशन मतलब अर्हता और क्वालिटेटिव मतलब होता है गुणात्मक। और थोड़ा सा नीचे आइए, रैंक मतलब होता है पद, रिबेट मतलब होता है छूट या घटौती या कटौती कहा जा सकता है, रिसिप्ट मतलब रसीद या आवती कहा जा सकता है, रिसिपेंट मतलब होता है प्राप्तकर्ता, रैकोन मतलब होता है गणना करना और रिक्लेम मतलब पुनः दावा करना या भूमि उद्धार करना। रिक्लेमेशन का मतलब होता है उद्धार या उद्धरण या भूमि उद्धार। रिकॉग्निशन का मतलब मान्यता, रिकमेंडेशन का मतलब सिफारिश, संस्तुति या अनुशंसा, रिकॉन्सिलेशन का मतलब समाधान, रिकॉर्ड मतलब अभिलेख, रिक्रूटमेंट का मतलब आप जानते ही हैं, रेक्टिफिकेशन का मतलब होता है परिशोधन या सुधार करना और रेक्टिफाइड मतलब होता है परिशोधित करना या सुधारना। रिकरिंग मतलब होता है आवर्ती या आवर्तक और रिडेम्पशन का मतलब होता है मोचन या छुड़ाना या पुनर्प्राप्त करना। रिड्रेसल का मतलब होता है निवारण करना, रेफरेंस मतलब संदर्भ होता है और रिफाइनेंस मतलब होता है पुनर्वित्त, ठीक है, पुनर्वित्त। रिफॉर्म मतलब सुधार, रिफंड मतलब वापसी, पैसे की वापसी से तात्पर्य है और रेफ्यूटेशन का मतलब होता है खंडन से। इधर आ जाइए। नॉमिनेशन मतलब नामांकन, नॉर्म मतलब मानदंड या मानक, नोट मतलब टिप्पणी या नोट से तात्पर्य है, नोटिफिकेशन मतलब अधिसूचना, नॉविस मतलब होता है नौसिखिया, ऑनर्स मतलब होता है जिम्मेदारी और ओरिएंटेशन मतलब दायित्व से तात्पर्य था, ओरिएंटेशन मतलब अभिविन्यास, आउटलेट मतलब होता है निर्गम और आउटलाइन मतलब होता है रूपरेखा या रेखांकन। आउटलुक का मतलब होता है दृष्टिकोण से और आउटसोर्स का मतलब होता है बाह्य स्रोत से, आउटस्टैंडिंग का मतलब होता है बकाया, बाकी, उत्कृष्ट या असाधारण से, ओवेशन का मतलब होता है अभिनंदन से और प्रिविलेज का मतलब होता है विशेषाधिकार से। प्रोबेबिलिटी का मतलब है संभाव्यता और प्रोबेशन का मतलब है परिवीक्षा या परख से। प्रोसीडिंग्स का मतलब कार्रवाई और प्रोक्लेमेशन का मतलब होता है उद्घोषणा। प्रोक्योरमेंट का मतलब है अधिप्राप्ति और यहाँ देखिए आप प्रोफिशिएंसी का मतलब होता है प्रवीणता, दक्षता से तात्पर्य होता है। प्रमोशन मतलब प्रोन्नति होता ही है। प्रोमलेगलेशन मतलब होता है, माफ कीजिएगा, प्रोम्युलगेशन मतलब होता है प्रख्यापन या आख्यापन भी कहा जाता है, जो शब्द आप इस्तेमाल करना चाहें। प्रोपेगेट मतलब प्रचार करना, प्रोपाउंड मतलब प्रतिपादित करना। इसके बाद आप यहाँ नीचे आ जाइए तो प्रोरग मतलब होता है सत्रावसान और यहाँ नीचे से देखें प्रोसेक्शन, प्रोसेक्शन का मतलब होता है अभियोजन और प्रोटोकॉल मतलब होता है नवाचार, नयाचार, ठीक है, ये चीज़ आपने देखी। इसके बाद यहाँ देखें प्रोविज़न मतलब होता है प्रावधान और प्रोविजनल मतलब होता है अस्थायी, प्रॉक्सिमिटी मतलब होता है निकटता और प्रॉक्सी मतलब होता है परोक्षी। इसके बाद परपोर्ट मतलब होता है तात्पर्य, पर्पस मतलब प्रयोजन, परस्यूट मतलब होता है अनुसरण, क्वेरी मतलब परीक्षा, कोरम मतलब गणपूर्ति और क्वालिटी मतलब, माफ कीजिएगा, क्वांटिटी मतलब परिमाण। रेगुलेशन मतलब होता है विनिमय, रिहर्सल मतलब होता है पूर्वाभ्यास या अभ्यास आप कह सकते हैं। रीइम्बर्स का मतलब होता है प्रतिपूर्ति करना या अदा करना, रीइम्बर्समेंट का मतलब होता है अदायगी। रिलिंक्वेशन का मतलब होता है, रीलिंक्विशमेंट का मतलब होता है त्याग करना या छोड़ना।
और रिमिटेंस का मतलब होता है धन प्रेषण। इसके बाद आप देखें नीचे रिन्यूअल का मतलब है नवीकरण और रिप्लेसमेंट का मतलब होता है पुनः पूर्ति, ठीक है। यहाँ पे आप देखें रिपोजिटरी का मतलब है भंडारण या निधान संग्रह कहा जाता है, भंडारण से भी तात्पर्य आप रख सकते हैं, उतने से काम हो जाएगा। इसके बाद आप देखें रिपेगमेंट का मतलब होता है विरुद्ध और रिक्विसाइट्स का मतलब होता है अपेक्षित गुण। इसके बाद रिक्वेशन का मतलब होता है मांग करना और रिजर्वेशन का मतलब आरक्षण होता ही है, वो आप जानते हैं। आगे बढ़ते हैं, रेजिडेंस मतलब निवास या आवास होता है और रेजिडेटरी मतलब होता है अवशिष्ट। रिजिग्नेशन मतलब होता है त्यागपत्र और यहाँ आप देखें रिस्पोंडेंट मतलब होता है प्रत्यर्थी, रेस्ट्रिक्शन मतलब प्रतिबंध या रोक, रिज्यूमे मतलब सारवृत्त, कहते हैं ना नौकरी के लिए रिज्यूमे तैयार करना है। यहाँ देखें टॉर्चर का मतलब होता है अनुशोधक, रिस्क मतलब होता है जोखिम या खतरा और यहाँ देख रहे हैं आप अर्बनाइजेशन का मतलब होता है, अर्बनाइजेशन का मतलब होता है ग्राम नगरीकरण, जिसमें कि ग्रामीणता भी हो और नगरीयता भी हो। आगे बढ़ते हैं और अगले शब्दों को देख लेते हैं। तो यहाँ पे सॉफ्टेज का मतलब होता है ध्वंस करना और सेनेक्शन मतलब होता है संस्वीकृति, स्केल मतलब होता है वेतनमान, स्काउट मतलब होता है गुप्तचर, सेमिनार अर्थात गोष्ठी, सेटर यहाँ देख रहे हैं आप गोष्ठी, सेटर मतलब होता है प्रवर्तक, सॉलिसिट मतलब होता है अनुरोध करना और सॉल्वेंसी मतलब होता है ऋण चुकाने की क्षमता, मतलब ऋण अदायगी जो है उसकी काबिलियत। स्पेशल ड्राइव मतलब विशेष अभियान और यहाँ आप स्पेसिमन सिग्नेचर का देख रहे हैं नमूना हस्ताक्षर। स्टैंडर्डाइजेशन का मतलब होता है मानकीकरण, स्टेटस क्वे का मतलब होता है यथास्थिति, टैक्ट मतलब होता है युक्ति, उसी से बना हुआ है टैक्टिस, और टैपिंग मतलब होता है दोहन करना, टेंडर मतलब निविदा, टर्मिनोलॉजी मतलब शब्दावली और टेस्टिफाइड मतलब होता है प्रमाणित करना, ट्रस्टी मतलब होता है न्यासी और अनामिनस का मतलब होता है एक मत या सर्वसम्मत, जिसमें कि सभी लोग सहमत हो, ऐसी चीज़ को कहा जाता है। अनऑथोराइज का मतलब होता है अनधिकृत, यूटिलिटी का मतलब होता है उपयोगिता या उपयोगी चीज़ों को कहा जाता है, वैकेंसी मतलब रिक्ति, वैग्यू मतलब अस्पष्ट, वैलिड मतलब विधिमान्य और वैलिडेशन मतलब प्रमाणन, वेरिएंट मतलब प्रतिवर्त्य और वेंडर मतलब होता है विक्रेता, वेन्यू मतलब स्थल और वर्डिक्ट मतलब होता है फैसला, वेरिफिकेशन मतलब होता है सत्यापन और वेज मतलब होता है तनख्वाह, वारंट मतलब अधिपत्र, वारंटी मतलब आश्वस्ति, वॉच डॉग का आपने पीछे देखा था हित प्रहरी, जीरो our मतलब होता है शून्यकाल और जोनल मतलब होता है आंचलिक। अब इधर आ जाइए, स्टीरियोटाइप का मतलब है रूढ़िवादी और स्ट्रेटजी यहाँ देख रहे हैं, स्ट्रेटजी मतलब कार्यनीति या रणनीति। बाकी स्ट्राइव मतलब होता है प्रयास करना, सब्सक्राइबर का मतलब अभिदाता और सब्सिडियरी का मतलब होता है गौण, सब्सिडी का मतलब है सहायकी और सक्सेशन का मतलब है उत्तराधिकारिता, सुपरन्यूएशन का मतलब होता है अधिवर्षिता और यहाँ आप देख रहे हैं सुपरसीड का मतलब होता है अधिक्रमण करना, सुपरविजन यानी पर्यवेक्षण या देखरेख, सरचार्ज मतलब अधिभार, सरप्लस मतलब अधिशेष। ठीक, आगे चलते हैं। टेस्टिमोनी का मतलब होता है साक्ष्य, टोकन मतलब प्रतीक और ट्रांजैक्शन का मतलब संचालन, ट्रांसलेट यहाँ देख रहे हैं आप, ट्रांसलिटरेशन का मतलब होता है लिप्यांतर।
लिपियों का अंतरण करना। इसके बाद ट्रेजरी मतलब होता है राजकोष, अंडर एस्टिमेट मतलब अवप्राकलन, ठीक है, अनस्किल्ड मतलब अकुशल, अर्जेंट मतलब तुरंत, वर्नाक्युलर आपने पीछे देखा ही था, वर्जन मतलब होता है रूपांतरण, वेसिनिटी मतलब होता है निकटता, और वायलेट मतलब होता है उल्लंघन करना, विजन मतलब होता है संदृश्य, वाइटल मतलब होता है अनिवार्य, वोकेशन मतलब होता है व्यवसाय, और वॉग मतलब होता है प्रचलित, वॉलंटियर मतलब होता है स्वयंसेवक, विप मतलब होता है सचेतक, विसल ब्लोअर का मतलब होता है अग्रचेतक, क्रांतिकारी, और विड्रॉल का मतलब होता है प्रत्याहरण, विथहोल्ड का मतलब होता है विधारित करना, वेज एंड मीन्स का मतलब होता है तरीके, और जोन का मतलब होता है अंचल। ये फिर से आपने यहाँ पर देखा, जोनल यहाँ देखा और यहाँ पे जोन देखा। तो यहाँ पर ये प्रशासनिक शब्दावली जो पारिभाषिक शब्दावली है ये समाप्त होती है। और इस लेक्चर में इतना ही, तब तक के लिए नमस्कार।